काम किये है ठीक है नमस्कार साथियो तो करेंट अफेर्स की इस क्लास में मैं सोनवीर मलिक आपका स्वागत करता हूँ बच्च अक्टूबर की करेंट अफेर है आपको दिख रहा होगा अक्टूबर 2022 पार्ट वन है ना पहले तो भई अब यह शुरू हो गई मन्तली वैसे तो मैं आपको कहे दूँ कि कही बार ना यह आगे पीछे भी हो जाती है थोड़ी डिले भी हो जाती है तो क्लास रोज लेने की आप आदत डालो ठीक है रोज नहीं तो कम से कम जो रोज नहीं लेते हैं वो वीकली ले लिया करो है ना जिस वीक की वीकली रिविजन जादे तर होता ही है एकाद का ना हो तो उस दिन डेली वाली क्लास देख ली और फिर भी हलंकी के हर वीक अब एक मन्त हम जरूर खतम कर देंगे यह देखते हैं ठीक है हर वीक जो है एक मन्त हम शायद मार्च मार्च में सारे खतम हो जाए तो आज देख लेते हैं अक्टूबर 2022 पार्ट वन लिखा है यह आज जो है दो पार्ट में है क्लास पार्ट वन और पार्ट टू पूछे जा सकते हैं पंद्रह महीने तक भी एक्जाम में पूछे जा सकते हैं वो पार्ट वन में रखे हैं बच्चो और जो पार्ट टू है वो मेरे हिसाब से थोड़े से कम महतपूर है महतपूर तो है तब ही इस क्लास में शामिल है लेकिन पहले पार्ट की अप एक चाह उतने जादा नहीं है बचो और लगबग 7-8 महीने तक उन से पूछा जा सकता है सवाल 7-8-9 महीने तक एक साल तक उनकी वैलेडिटी नहीं खिचेगी ठीक है किलियर है चले आगे तयारो आप दो घंटे धाई घंटे के असपास की क्लास रहेगी तो भई थोड़ा सा तयार हो कई चलनी है शुरू करनी है ठीक है चलो शुरूआत करते हैं पहले सवाल के साथ बहुत महत्पूर सवाल है सारे के सारे सच्छ सर्विक्षन 2022 जो सच्छता का एक सर्विक्षन होता है जो बच सच्छ सहर कौन सा है इन दौर लगातार कौन से साल बच्चो छटे साल लगातार छटे साल एक लाग से अधिक आबादी वाले जो शहरों में है दो केटेगरी हैं इसमें बच्चो दूसरा है एक लाग से कम आबादी में सबसे सच्छ शहर है पंच गनी बच्चो क्या है सब से सच एक لا gauche से कम आबादी में याद रखना दोनों में एक लाग से अधिक आबादी में इन दौर है एक लाग से कम आबादी में सबसे सच है पशज पंच गनी पहली बार किसी शहर को 7 स्टार कुछरा मुक्त शहर की क्या दी गई बच्चो रेटिंग दी गई है और वह भी इ इसी को दी गई है एक लाग से जादा जनसंख्या में अब देखो एक लाग से जादा जनसंख्या में आपने शहर देख लिया अब गंगा टाउन यानि जो गंगा के किनारे हो वो कौन सा है बच्चो वो हरीद्वार एक लाग से जादा में और बिजनौर एक लाग से कम में ठ ठीक है इन दौर था ये आपको क्लियर होना चीए लगातार छटे साल इन दौर ये रहा है बच्चो ठीक है चलो बिलकुल ये ऐसे सी, MTS, CGL, CHSL सब के लिए क्लास है बच्चो इसलिए तो इसको मंतली रखा है कि हर एक्जाम के लिए जरूरी है और MTS और CGL जिनका अभी आ र पूछा जाएगा बच्चो के हाल ही में महिला वेपरुसों को समान मैच फीस for all competitive exams मैंने लिखाए है ना इसलिए for all हर एक्जाम में जिसमें अक्टूबर की क्लास ली जाएगी बच्चो अक्टूबर की पूछी जाएगी उसमें ये सब पूछी जाएगी तो BCCI ने किया है टेस्ट मैच में कितनी फीस दी जाएगी है महिलाओं को 15 लाख दी जाएगी बच्चो एक टेस्ट मैच खिलने की वंडे में भी 6 लाख जो है बराबर हो गई है यानि कि पूरुसों को भी यही फीस दी जाती है महिलाओं को भी यही वंडे में बच्चो यही फीस दी जाती है T20 में 3 लाख रुपे ठीक है याद रखना है test match में fees पूछ ले 15 लाख है वंडे में पूछ ले 6 लाख है T20 में पूछ ले 3 लाख है हाल ही में किस ने पुरुस और महिला खलाडियों को समान fees देने का अधिने लिया है BCCI ने बच्चो इसने BCCI ने और सबसे पहले समान fees कौनसे बोड ने दी थी New Zealand ने दी थी बच्चो ठीक है New Zealand ने दी थी सबसे पहले चलो पहले सवाल पर पहुंचते हैं WIPO का Global Innovation Index जो है 2022 में उसका भारत में उसमें भारत का इस्थान यानि Global Level पर Innovation को अपनाने के मामले में नई नई चीजों को अपनाने में नवाचार को अपनाने में भारत का कौन सा इस्थान है 40 वा इस्थान है भारत का कौन जारी करता है इस Index को बच्चो World Intellectual Property Organization विपो इसे जारी करता है भारत की चालिसवी रैंक है 2015 में 81 रैंक थी 81 यानि 15 से लेके अब तक हमने नई नई चीजों को अपनाने में बहुत ज़्यादा क्या किया है बहतरीन परदरसन बच्चो किया है ठीक है चलो जिनेवा में है WIPO का मुख्याल है और इसमें 133 सदस्य देश है किस भारती राज्य ने दुनिया का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क इसमें तो ज़्यादा कुछ पूछेगा ही नहीं सिंपल ये पूछेगा बच्चो कि भई ये जो है हरियाना ठीक है हरियाना ने सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क विक्सित करने की क्या कि ये बच्चो घोषना की है और ये अरावली रेंज में किया जाएगा कहां पर अरावली रेंज में किया जाएगा और हरियाना में ही उत्तर भारत का उत्तर भारत का पहला Nuclear Power Plant Nuclear Power Plant उत्तर भारत का पहला Nuclear Power Plant भी गहां पर हरियाणा में कौन सी जिगह पर हरियाणा में जल्दी बताओ हरियाणा में कौन सी जिगह पर गोरकपुर बिल्कुल ठीक है बचो ना गोरकपुर गोरकपुर एक गाओं है क्या है बचो गोरकपुर एक गाओं है हरियाना में किसको विभिन वर्सों के लिए रास्टिय लता मंगेसकर पुरुसकार से सम्मानित किया गया है रास्तिय लता मंगेस का पुरुषकार बच्चो 2019 के लिए शैलंदर सिंग को 2020 के लिए आनंद मिलिंद को 2021 के लिए किसको बच्चो कुमार शानू को तो लता मंगेस का रास्तिय पुरुषकार से सम्मानित किया गया है इन तीनों को ठीक है किन को किया गया है इन तीनों को किया रहा है कि जो प्रत्वी की तरफ एस्टरोइड आ रहा है ना उसकी दिशा बदलने के लिए उसकी दिशा बदलने के लिए स्पेस्क्राफ्ट उससे टकराया जिससे वो प्रत्वी से इधर या इधर चले जाए ठीक है चलो तो यह हो जाएगा कौन सा नासा यह क्या है बच्छो नासा कौन से राज्य ने 2022 में 36 में रास्तिय खेलों की मेजबानी की है कौन से राज्य ने की है बच्छो तो 36 में रास्तिय खेल गुजरात में हुए है 35 में कहां हुए थे बच्छो 35 में 2015 में हुए थे कहां हुए थ तो बच्चो गोवा में आयोजित किये जाएंगे, कहाँ पर? गोवा में आयोजित किये जाएंगे, ठीक है? चलो, कौन से यान का इस रो से संपर्क अभी समाप्त हुआ है? तो बच्चो मंगल यान जो है जो की भारत का 2014 में लाँच हुआ था, इस रों से उसका समाप्त हो गया है इस रों से उसका अभी हाल ही में समाप्त हो गया है समपर्ट ठीक है तेलंगाना रास्टी समीती का नया नाम क्या है भारत रास्ट्र समीती है तेलंगाना रास्ट्र समीती का नया नाम भारत रास्ट्र समीती है CBDC हाल ही में चर्चा में था इसकी full form क्या है C for central, B for bank D for digital, C for currency आपको पता होगा RBI DigiRupee नाम से क्या खोल रहा है बच्चो अपनी क्या शुरू कर रहा है ये जो क्या है न बच्चो online currency टाइप बोल सकते हो आप ठीक है digital currency है न जो कि जो paper currency की तरह ही जिसकी value होगी RBI जिस पर क्या रखेगा नजर भी रखेगा RBI द्वारा regulate भी होगी बस वो paper currency नहीं होगी ठीक है तो ये हो गया digital रूपी या digi रूपी बच्चो चलो times higher education world university ranking बच्चो ये world है ठीक है ये world है इसे कर लेना ठीक तो world university ranking जो आई है times higher education की वो ranking में उसमें 1799 total जो है सरस्थान लिये गए है 1799 से भारत की कितने हैं 55 हैं लेकिन top 250 में भारत का कोई भी नहीं है times higher education में top 250 में कौन है भारत का कोई भी नहीं है बच्चो ठीक है और 251 से 300 में भारत का है IISC बंगलूर कौन है IISC बंगलूर है इसमें भारत का ठीक है बच्चो इसमें है भारत का global hunger index में सबसे उपर भारत का स्थान कौन सा है 107 वा इसमें सबसे नीचे किसकी ranking है बच्चो यमन की है किसकी है यमन ठीक है बारवी महारत प्रत्न कमपनी हमारी कौन सी बनी है REC Limited REC Limited जो है इसको क्या बोलते है Rural Electrification Corporation Limited बोलते है क्या बोलते है Rural Electrification Corporation Limited बच्चो बोलते है महारत्न बनने के लिए क्या क्या हो नीची एक कमपनी देखो महारतन आपको पता है सबसे नीचे के लेवल पे सरकारी कंपनी मिनी रतन फिर नवरतन फिर महारतन तो महारतन बनने के लिए क्या होना चीए एक तो वो नवरतन कंपनी हो पहले से ही नवरतन हो बचो स्टॉक एक्सचेंज में उसका नाम हो और पिछले तीन सालों में ओसत सालाना टर्नोवर 25,000 करोड से अधिक जो सालाना वो टर्नोवर उसका आता है ओसत सालाना 25,000 करोड से अधिक होना चीए यानि किसी बार 20 भी हो तो एक बार 30 भी होना चीए 25 एवरेज होना चीए ठीक है ओसत नेट वर्थ कितनी होनी चीए उसकी 15,000 करोड से अधिक यानि किसी साल उसकी अगर company की कीमत 18,000 क्रोड थी किसी साल 12,000 क्रोड, किसी साल 15,000 क्रोड तो कुल मिलाके average उसका 15,000 क्रोड उसकी net worth होनी चीए औसत हर साल और औसत लाब उसका शुद्ध लाब net profit वो होना चीए पांच हराजार क्रोड से अधिक तीन साल में औसत तो ये इसके लिए शर्थ हैं बच्चो क्या है ये शर्थ है ये शर्थ ठीक है और अब हमारे पास महारतन कंपनी कितनी है अब हमारे पास बारे कंपनी है किस कोट ने विवाहित और अविवाहित सभी महिलाओं को गर्भ पात का अधिकार दिया है सुप्रिम कोट ने दिया है किस भारतिय महिला ने UN का SDG यानि Sustainable Development Goals Action Award जो होता है ना UN SDG Award में Change Maker नाम से एक जो पुरुसकार दिया जाता है वो जीता है तो Change Maker वाला Award किसने जीता है बच्चो स्रस्ती बक्षी ने किसने स्रस्ती बक्षी ने ये रुचिरा कमबोज कौन है ये UN में भारत की स्थाई पृतन अच्छी ने ये रुच्छी ने राज्य योजन आयोग की जगह राज्य पर्शी परिवतन आयोग बनाने की लोड़ने की गोशना की है बच्चो जिस सवाल पर ज़्यादा टाइम देने की ज़र्थ होगी उस पे जादा टाइम देंगे जिसपे केवल सिंपल सवाल बनता है उस पे कम टाइम देंगे ठीक है ? किलियर है ? अगर किलियर है तो एक बार थमसब कर दो सारे के सारे तो बच्चों ये है उत्तरप्रदेश इसने राज्य का जो योजन आयोग था उसकी जगह जैसे नीती आयोग बना है ना उसी की तरज पर बच्चो राज्य परिवर्तन आयोग जो है उसे गठित करने का नेरने लिया है हाल ही में किसने नई दिल्ली में स्वच्छ सरवेक्षन के पुरुसकार प्रदान किये हैं तो बच्चो ये किये थे हमारी राष्टपती ने ठीक है राष्टपती राज्यो में पहला इस्थान किसका आया है मध्य प्रदेश का आया है राज्यो में पहला इस्थान बच्चो चोटे राज्यों में तिरपुरा का, राज्यों में मध्यप्रदेश का, ăक छोटे राज्यों vermeं तिरपुरा का पहला इस्ठाण आया है बच्चों ठीक है, तो ये हो गई चिकिस्सा की बच्चो है ना इन्होंने जीता है स्वंते पाबो ने प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने किसको सलहा देने के लिए युवा 2.0 योजना शुरू की है तो युवा 2.0 योजना जो है वो शुरू की गई है किसके द्वारा बच्चो किसके द्वारा वो सिक्षा मंत्रा लेके द्वारा युवा लेखकों को सलाह देने के लिए युवा लेखकों को सलाह देने के लिए की गई है बच्छो इंडियन एर फोर्स में शामिल किये गए पहले Made in India Light Combat Helicopter का नाम क्या है पहला Made in India Light Combat Helicopter जो है उसका नाम क्या है बच्छो पिर्चंड है जिससे किस में शामिल किया गया है इंडियन एर फोर्स में शामिल किया गया है ये किस कंपनी ने बनाया है बच्छो H.A.L. हिंदुस्तान Aeronautics Limited ने ये बनाया है कौनसा के इंडियन मंत्रा ले युवा 2.0 योजना से जुड़ा हुआ है बच्छो है ठीक है 2.0 से जुड़ा हुआ है क्या सिक्छा मंत्रा ले युवा लेखकों को सलहा देने के लिए युवा की फुल फॉर्म क्या है यंग, upcoming, and versatile authors यंग, upcoming, and versatile authors जो है इसकी फुल फॉर्म है बच्छो बहुतिकी का नोबल पुरुसकार तीन लोगों को मिला है किसको तीन लोगों को मिला है है ना एलन एस्पेक्ट हैं इसमें एलन एस्पेक्ट बच्चो नमबर दो जॉन एफ क्लोजर हैं और नमबर तीन है एंटोन जिलिंगर कौन हैं एंटोन जिलंगर बच्चो ठीक है तो इन विज्ञानिकों ने क्या किया क्वांटम सूचना के आधार पर नई तकनीक का रास्ता साफ किया इन्होंने इसलिए इन्हें भौतिकी का नोबल यानि फिजिक्स का नोबल मिला है इन तीनों को बच्चो फिबा महिला बास्केट बॉल विश्व कप में चीन को हराकर ग्यारमी बार विश्व खिताब यानि वर्ल्ड टाइटल जीता है किसमें महिला बास्केट बॉल विश्व कप में तो ये जीता है यूएस एने किसमें जीता है यूएस एने बच्चो चुनाव आयोग ने नेशनल आईकॉन अपना किसको बनाया है बचो पंकज तरपार्थी को बचो जब हम रोज या उसमें क्लास लेते हैं रोज या वीकली जब हम वीकली क्लास लेते हैं चलो तो जब हम वीकली क्लास लेते हैं तो क्या होता है तब हमारी या रोजाना की क्लास लेते हैं तब हमारी साथ के साथ तयार हो जाती है गरंट अफेर ठीक है लेकिन अगर हम क्या करेंगे अगर हम बच्चो केवल मंथली लेंगे न तो फिर हमैं खुद से महनत थोड़ी सी उसमें करनी पड़ेगी अब यह आपको देखना है कि आपको मंथली ख्लास लेनी है रोजाना लेनी है तो थोड़ी सी महनत ने नाथ पाई के नाम पर चिपी हवाई अड़े का नाम करंड किया है तो यह किया है बच्चो महरास्ट के दौरा ठीक है महरास्ट के दौरा नाथ पाई के बच्चो क्या किया है बरिस्टर नाथ पाई के नाम पर रख दिया गया है चिपी ग्रीन फिल्ड हवाई अड़े का नाम वेदानता के संस्थापक है अनील अगरवाल उनको किस देश में ग्लोबल इंडियन अवार से सम्मानित किया गया है तो कनाडा में उनको ग्लोबल इंडियन अवार नाम से सम्मानित किया गया है बच्चो सच्छी सर्वेक्षन पुरुसकार में किस सहर ने पहला इस्थान प्राप्त किया है इंदोर ने पहला इस्थान प्राप्त किया है बचो राज्य में मध्य प्रदेश ने किया है महात्मा गांधी रूरल इंडस्ट्रियल पार्क योजना ने रूरल छेतर में भी इंडस्ट्रियल पार्क लगाए जाएंगे जहाँ पर इंडस्ट्री लगेंगी बच्चो ये शुरू की गई है 36 गड़ के द्वारा शर्णार्थियों के लिए संयुक्त रास्त के उच्चायुक्त द्वारा जो एक नानसेन पुरुसकार दिया जाता है क्योंकि सरनार्थियों के लिए उन्होंने बहुत काम किया तो नानसेन पुरुसकार किसको दिया गया है बच्चो एंजिला मरकेल को किसको एंजिला मरकेल जर्मनी की पूर्व चांसलर है रास्टपती द्रोबदी मुर्मू ने किस सहर में महीला उद्यमियों के लिए एक स्टार्टप प्लेटफॉर्म हर स्टार्ट लॉंच किया है क्या लॉंच किया है बचो हर स्टार्ट तो ये एहमदाबाद में शुरू किया गया है राष्टपती द्रॉबदी मुर्मू के द्वारा बच्चो ठीक है ये महीला उद्ध्यमियों को समर्पितिक मंच होगा तो महीला उद्ध्यमियों को स्टार्टप वगएर अगर वो शुरू करती हैं उनकी मदद करेगा नवाचार यानि innovation को अपनाने में उनकी मदद करेगा ये ध्यान रखना है आपको ठीक है चलो साहित्य का नोबल पुरुषकार किसने जीता है इस बार तो साहित्य का इस बार जीता है एनी एर्नॉक्स ने किसने जीता है बचो एनी एर्नॉक्स ने जीता है साहित्य का पुरुषकार अंतरिक्ष की आत्रा करने वाली पहली मूल अमेरिकी महीला पहली मूल बच्चो ठीक है वहीं की जो है नेटिव तो वो है निकोल मान कौन है निकोल मान है पहली मूल अमेरिकी महिला फैजाबाद केंट का नाम बदल कर क्या किया गया है बच्चो अयोध्या केंट नाम कर दिया गया है फैजाबाद केंट का नाम उससे पहले बचो अध्या किया गया था फैजाबाद जिले का नाम ठीक है फैजाबाद जिले का नाम इरानी ट्रॉफी किसने जीती है जल्दी बताओ तो इरानी ट्रॉफी जीती है रेस्ट आफ इंडिया ने ठीक है रेस्ट आफ इंडिया ने ये किस किस के बीच खेली जात रंडजी टॉफी के विजेता और बाकी के भारत के बीच में बच्चो, तो 2020 में सौरास्ट ने जीती थी रंडजी टॉफी, उननिस बीस में बच्चो, ठीक है, तो 2020 के बाद एरानी हो इनी पाई थी, फिर कोविड आ गया, तो ये वो वाली, है न, ये उसके लिए खेली गई ये अवी, ठीक है, ये उसके लिए खेली गई है, इस बार भी 2021-22 की भी किस ने जीती है बच्चो, ये 2021-22 की रंजी टॉफी, वो भी सौरास्ट ने जीती है, सौरास्ट ने याद रखना है, सतन कैंसर जागरूकता महा, तो महा तो शुरू होता है, एक से 31 अक्टूबर किस देश में नया भव्य हिंदू मंदिर खुला है तो अभी हाल ही में UAE में भव्य हिंदू मंदिर खुला है ठीक है बिलासपुर का जो अखिल भारतिय आयरुग्यान संस्थान है यह कौन सा बिलासपुर है जहां पर अभी एम्स बना था तो यह 36 गड़ वाला नहीं है बच किसे अंतरास्तिय होकी महासंग ने चार ने साल का सर्शिस्ट पुरुस गोलकीपर चुना है वो संस्था जो इंटरनेशनल लेवल पर होकी को रेगुलेट करती है उसे बोलते हैं अंतरास्तिय होकी महासंग फेडरेशन ओफ इंटरनेशनल होकी वच्चो ठीक है तो पी आर स्रिजेस को best goalkeeper का आवार्ड इसमें दिया गया है सविता पुनिया को महिलाओं की category में दिया गया है दोनों ने लगातार दूसरी साल ये आवार्ड जीता है पिछले साल भी best goalkeeper और best महिला गोलपीपर भारत की थी बच्चो इस बार भी क्या है भारत की ही है ठीक है मुमताज खान भारत की, क्या भारत की मुमताज खान, बिलकुल बच्चो, राइजिंग स्टार, यानि की उभरती महिला वारसिक खिलाडी बनी है, मुमताज खान बच्चो, भारतिये वायू सेना दिवस मनाया जाता है, आपको पता है, आठ अक्टूबर को, ठीक है, आठ अक करोड रुपे का medical device पार्क बनाया जाना है वो कहाँ पर है हिमाचल प्रदेश में स्थित है कहाँ पर बच्चो हिमाचल प्रदेश में शांती का नोबल प्रुसकार किसको मिला है इनमे से तो बच्चो एलेस बिलियालियास्की एलस बियालियास्की को मिला है शांती का नुबल साथ में दो संस्थाओं को भी मिला है एक तो मैमोरियल है रश्या की संस्था और सेंटर फोर सिविल लिबर्टी कहां की है यूकरेन की है बच्चो ठीक है मैमोरियल कहां की है ये संस्था है रश्या की और Center for Civil Liberty है यूकरेन की इनको भी साथ में दिया गया है ये पुरुसकार दोनों को ठीक है योगासन में स्वन जीतने वाली पहली अथलीट ये बनिये बच्चो पूजा पटेल आपको पता है जो 36 गेम हुए रास्तिय खेल गुजरात में तो वहाँ पर पूजा पटेल ने जीता योगासन में स्वन और योगासन 2022 में पहली बार ही इन खेलों में शामिल किया गया था जब पहली बार ही ये पदक किसी को भी दिया गया है ठीक है चलो किस टैनिस खलाडी ने 2022 में तेल अवीव ओपन तो नवाक जोकोविच ने तेल अवीव ओपन जीता 2022 के जितने भी क्या होते है बच्चो जो ग्रेंड स्लैम होते हैं तो उन ग्रेंड स्लैम में से एक और जीता था इनोंने एक ग्रेंड स्लैम भी इनोंने जीता था कौन सा इन्होंने जीता था बच्चो कौन सा विम बल्डन विम बल्डन जो है इन्होंने जीता था नुवाक जोकोविच ने और तेल अवीव उपन होता है इस्राइल में किस राज्य का मामलापुरम है उसने विदेसी परेटकों के मामले में ताज महल को पीछे छोड़ दिया बच् किस गाओं को भारत का पहला 24-7 सौर उर्जा संचालित गाओं घुशित किया गया है तो मोढहरा को किया गया है ठीक है कौन से जिले में है गुजरात के में महसाना जिले में है गुजरात का जो मोढहरा है भारत का पहला 24-7 यह यानि 24 गंटे 7 दिन सौर उर्जा से ही चलती है बच्चो, made in India drone है एक drone या drone उसका निर्मान किस company द्वारा किया गया है, गरुड एर space के द्वारा किया गया है इसे किस ने launch किया था, तो इसका नाम है drone या drone तो ये धोनी है ना किस ने launch किया है MS धोनी ने से launch किया है बच्चो, मुलाइम सिंग यादव उनका निधन हो गया, किस राज्य के थे बच्चो वो पूर्व मुख्य मंतरी उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्य मंतरी थे मुलाइम सिंग यादव किस देश ने सूरिय के रहस्यों को जानने के लिए काफो 1 उपगरहे लॉंच किया है काफो 1 जो है चीन ने लॉंच किया है बच्चों ना किसके लिए है ये सूरिय के रहस्यों को जानने के लिए जैसे भारत भी आदित्य L1 नामसे एक मिशन भेजेगा किसके लिए बच्चों सूरिय के लिए भारत का पहला सूर्य मिशन रहेगा आदित्य एलवन मल्खम को किस राज्य का राज्य खेल यनि ये जो है इन्होंने बनाया है उद्घाटन किया है अटि पीसी ने और इन्होंने बच्चो बनाया है ठीक है कहां पर बनाया है ये बनाया है हिमाचल प्रदेश में कहां हिमाचल प्रदेश में याद रखना है बच्चो चलो टेली मानस पहल जिसे हाल ही में लॉंच किया गया वो किस छेतर से संबंदित है तो बच्चो ये ये जो है ना टेली मानस ये मानस का मतलब क्या है मानस क कि किसके बच्चो जो मानसिक जो वो है मानसिक स्वास्थ है उसे बनाए रखने के लिए टेली मानस पहल शुरू की गई है ठीक है किसके द्वारा शुरू की गई है के इंद्रिय स्वास्थ है और परिवार कल्यान मंत्राले के द्वारा ये शुरुआत की गई है ठीक है चलो 36 रास्तिय खेलों में पुरोसों की जो 100 मीटर फ्री स्टाइल तराकी है उसमें 60 पदक किसने जीता है ये बहुत महतपूर्ण है क्योंकि इसमें इन्होंने बनाया है बच्चो क्या इसमें इन्होंने बनाया है रिकॉर्ड स्रीहरी नटराज ने ठीक है बच्चो 100 मीटर में स्रीहरी नटराज ने बनाया है रिकॉर्ड अक्टूबर 2023 में 37 रास्तिय खेल होंगे कहां पर होंगे बच्चो कैई गोवा में होंगे बिलकुल ये गोवा में आयो जित की ये जाएंगे क्लब फुटबॉल में 700 गोल दागने वाला पहला खिलाडी कौन बना है बच्चो तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो कहां के है ये पुर्तगाल के है ठीक है बच्चो पुर्तगाल के बच्चो बस वही सवाल रखे हैं जो बहुत महत्पूर्ण है फाल्तू का कचरह रखा नहीं है और जिस सवाल में ज्यादा कुछ बताने के लिए नहीं है उसमें बताएंगे नहीं जिसमें कुछ समझाने का होगा उसमें समझाएंगे भी तिक है तो धान रखना है जहां के इवल फैक्ट याद करना है उस पे थोड़ा सा काम आपको साथ साथ करना है ठीक है थोड़ा सा काम आपको करना उसमें पड़ेगा चलो अंतरास्ति ये बाली का दिवस मनाया जाता है बच्चों 11 एक्टूबर को याद करना है आपको इस बार की थीम क्या थी ऐवर टाइम इज और अवर राइट्स अवर फ्यूचर अवर टाइम इज नाओ आवगा वर राइट्स अवर फ्यूचर इस बार की थीम थी ICC Player आफ दामन जीतने वाली पहली भारतिय महिला क्रिकेटर यानि इन से पहले किसी नहीं जीता बच्चों ICC Player of the Month शुरुआत जिसकी हुई थी जनवरी 2021 में इस अवार्ड की शुरुआत कभी थी जनवरी 2021 में वो महीना बच्चो जब मैंने Current Affair पढ़ाना शुरू किया था 4 जनवरी 2021 से ठीक है 4 जनवरी 2021 से शुरू किया था Current Affair पढ़ाना उसी मन्त से शुरुआत हुई थी कभ किसकी बच्चो ICC Player of the Month की ठीक है उसी मन्त से हुई थी बच्चो शुरुआत याद रखना है संयुक तरब अमीरात का Sears Alternative Medicine Award कि सिक्षा विदने जीता है UAE का Top Alternative Medicine Award यानि किसी Medicine के बदले में कोई दूसरी Medicine यूज जो की जा सकती है उसके लिए Award दिया जाता है तो यह दिया गया है बच्चो वजाहत हुसेन को किसको वजाहत हुसेन को यह दिया गया है देखो बच्चो भारत में जो जन्गर्ना होती है न तो उसके जो सबसे बड़े Officer होते हैं उन्हें हम बोलते हैं Registrar General and Census Commissioner of India यानि भारत के महापंजियक और जन्गर्ना आयुक्त तो वो भी बदले हैं पहले विवेक जोशी थे कौन-कौन जानता था कि पहले विवेक जोशी थे बच्चो पहले विवेक जोशी तो मिर्तुन्जे कुमार नारायन मिर्तुन्जे कुमार नारायन बच्चो भारत के नए Registrar General and Census Commissioner कौन थे मिर्तुन्जे कुमार नारायन याद रखना है ठीक है अब नए बने हैं कौन बने हैं नए मिर्तुन्जे कुमार नारायन बच्चो चलो बच्चो जब Current Affairs मैंने पढ़ाना शुरू किया उससे पहले मैं कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा था याद है किसी को कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाता था उससे पहले चलो बताओ एक बर जड़ा थोड़ा सा आपको रेस्ट भी मिल जाएगा हाँ रोहित कश्चप कह रहे हैं जी English सम्या को भी पता है चलो English बिलकुल बहुत सारे बच्चों को पता है इसका मतलब चलो ठीक है हाँ बच्चों पहले English पढ़ाता था ठीक है भायत के नए महापंजियक और जन्गर्ना आयुक जो है Registrar General and Census Commissioner है मिर्टुन्जय कुमार नारायन कौन है बच्चों मिर्टुन्जय कुमार नारायन अभी कुछ निधन हुए है जैसे मुलायम सिंग यादव मैंने आपको बताया था मुलायम सिंग यादव का हाल ही में निधन हुआ था और बच्चों तुलसा तोती तुलसा तोती का भी निधन हुआ है अभी हाल ही में ठीक है तुलसा तोती का भी अभी हाल ही में निधन हुआ है और आप जानते हो वो भारत के विंड मैन है भारत के विंड मैन भारत के विंड मैन उन्हें कहा जाता था ठीक है इसमाल श्रॉफ का भी हुआ है बॉलिवुड डायरेक्टर थे जेजे इरानी भी है स्टील मैन आफ इंडिया उन्हें कहा जाता है क्या कहा जाता है स्टील मैन आफ इंडिया उन्हें कहा जाता है ध्यान रखना है ठीक है स्टील मैन आफ इंडिया कहा जाता है जे जे इरानी स्टील मैन आफ इंडिया बहुत बार आता है बच्चो ये हुमकेड ये हिमकेड जो है बहुत बार आता है और ये हिमाचल प्रदेश की योजना है ठीक है हिमाचल प्रदेश की तो ये क्या बताती है बच्चो किसानों को बहतर जल संरक्षन और फसल विवधी करन यानि एक बार कोई सी फसल दूसरी ब करने के लिए बच्चो लोगों से संपर्थ करती है उन्हें गाइड करती है योजना हिमकेड योजना कहा की है हिमाचल प्रदेश की है बच्चो किस राजजी के मुख्यमंत्री ने फुटबॉल फॉर आल कारेकरम शुरू किया है क्या उडीसा के ने बच्चो उडीसा ने पहली यूरोपिय महिला अंत्रिक्ष में कि स्टेशन बना हुआ है बच्चो अमेरिका रूस जिसे चलाते रहे हैं अंत्रिक्ष से संबंदित चीजों की खोज करने के लिए दूसरा स्टेशन ऐसा चाइना बना रहा है तो जो पहला स्टेशन था इसकी कमान सम्भालने वाल बच्चो हेली इंडिया समिट इसको बच्चो उद्घाटन किया था तो जो हमारे नागरिक उडियन मंत्री है जो तिरादित्य सिंधिया उन्होंने किया था बच्चो इस बार की थीम क्या थी हेलीकोप्टर्स फोर लास्ट माइल कनेक्टिविटी यानि लास्ट मील तक भी कनेक्टिविटी पैदा करने के लिए किसका यूज किया जा है हेलीकोप्टर का देश के 50 में जो CGI है वो कौन है वो कौन है बच्चो दी वाई चंद्रचूड भारत के 50 में ठीक है धननजय यसवंत चंद्रचूड उडनचास में कौन से से यू यू ललित क्या नाम था उनक यू यू ललित बच्चो भारत का पहला कडावर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारन ने इसकी रक्षा के लिए जो आपको दिख रहा है कडावर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारन ने किसने बच्चो बनाने की घोशना किया क्या तमिल नाडू ने किया है बिलकुल तमिल नाडू ने क पी एम डिवाइन योजना जो हाल ही में चर्चा में थी किस छेतर के लिए है पी एम मतलब प्रधानमंत्री डी इवी मतलब डेवलपमेंट आई मतलब इनिशेटिव और एनी मतलब नॉर्थीस्ट के लिए फोर नॉर्थ इस्ट तो ये जो है बच्चो उत्तर पूर्वी छेत ने के लिए दिवस मनाया जाता है ठीके बच्चो 2022 का जापान ओपन पुरुस एकर किस ने जीता क्या बच्चो टेलर फिर्ज ने क्या टेलर फिर्ज ने जीता तो बच्चो जापान ओपन किस में खेला जाता है टैनिस में खेला जाता है जापान ओपन टैनिस में खेला जा Fast-Track Mechanism इस्थापित किया जाएगा जो कि भारतिय इंवेस्टर्स की वहाँ पर मदद करेगा तो वो किया जाएगा कहाँ पे क्या सयुक्त अरब अमेरात में? बिलकुल हिंदु मंदिर कहाँ बना था? सयुक्त अरब अमेरात में? बिलकुल भारत से बाहर पहला IIT भारत कहां बनाएगा तो वो भी UAE में ही बनाएगा बच्चो भारत से बाहर सुल्तान आमेमोयर इस पुस्तक के लेखा कौन है वसीम अकरम आप जानते होगे बच्चो जो भी इंटरनेशनल किरकेट के आज तक के सबसे महान गेंदबाज हुए हैं उन कुछ गिने चुने गेंदबाजों में वसीम अकरम का नाम आता है और बच्चो ये वसीम अकरम जो हैं ये इन्होंने पुस्तक लिखी है सुल्तान आमेमोयर ठीक है सुल्तान स्विंग के सुल्तान भी कहा जाता था स्विंग बहुत करवा थे थे और ये पाकिस्तान के हैं कहां के हैं पाकिस्तान के बच्चो 61 रास्टिये Open Athletics Championship कहां हुई आप से पुछा जाएगा कि भई 2022 में 61 रास्टिये Open Athletics Championship कहां पर हुई? बंगलूरु में हुई कहां पर बंगलूरु में इसमें पुरुस वर्ग किसमें किसने जीती बचो ये चेंपियंशिप सेना सेना जो है तीनों को मिला के सर्विसिज कहा जाता है और महीला वर्ग का खिताब जीता है रेलवे ने किसने रेलवे ने गुजरात के सूरत में रास्टियों खेलों के जो समापन हुआ बचो उसमें बेस्ट पुरुस खिलाडी कौन रहे रास्ट्रिय खेलों के जो समापन में बेस्ट पुरुस खिलाडी जल्दी बताओ क्या साजन प्रकास रहे बिलकुल साजन प्रकास और महीलाओं की स्रेणी में हर्सिका राम चंदरन जो सूरत में राश्य खेलों का समापन हुआ बच्छो इसमें ध्यान रखना है best खेलाडी पुरुस्वा में साजन प्रकास महिला में हरसिका रामचंदरन बच्छो ठीक है और आपको ध्यान रखना है कि पदक तालिका में इसमें सबसे उपर थी बच्चो ये पहले नंबर पे अंतरास्ति ये मुद्रा कोस और विश्व बैंक की जो वार्षिक बैठके होती है तो भाई जहां पर ये हैं ओफिस वहीं तो होंगी बैठक जहां ये हैं वहीं होंगी ध्यान रखना है तो ये वाशिंग्टन में हुई इंटरनेशनल मोनिटरी फंड और विश्व बैंक की जो बैठके होई है ठीक है चलो ITBP का नया महानिदेशक ITBP लगती है चीन सीमा पर और चीन सीमा पर कोई दया नहीं दिखानी अनीश दयाल है ना अनीश दयाल बने है ITBP के मुख्यला इसका नई दिल्ली में है CRPF के नए महानिदेशक कौन बने है बच्चो सुजोएलाल थाउसेन सुजोएलाल थाउसेन बने है CRPF के नए महानिदेशक बच्चो किस राज्य सरकार ने ST जो आरक्छन है वो 6 से बढ़ा कर 10% कर दिया है क्या तेलंगाना ने क्या तेलंगाना ने बिल्कुल तेलंगाना ने यह जो है बच्चो के सी आर है तेलंगाना की क्या है यह पहले ही चीफ मिनिस्टर है ठीक है के सी आर क्या नाम है के सी आर तो ध्यान रखना है आपको कि तेलंग गाना ने 6% से 10% कर दिया है SD का आरक्षन कौन सा रास्तिय वन्यजीव सब्तहा 2 से 8 अक्टूबर तक मनाया गया तो बच्चो ये 68 रास्तिय वन्यजीव सब्तहा 2 से 8 अक्टूबर तक मनाया गया भारत में और ये 68 था LEADS LEADS मतलब बच्चो Logistic Age Across Different State एक रिपोर्ट है Logistic Index इसे बोल सकते हैं यानि कोई चीज रखनी है ले जानी है लानी है उसके लिए जैसे कोई बिजनिस से संबंदित है ना कोई चीज ले जानी लानी रखनी रख सखाव के लिए तो वो जगह जहां सब से बढ़िया है जो बेस्ट जगह उसके लिए हो उसके लिए बोलेंगे Logistic Index उसके लिए एक आता है उसमें पहले नंबर पर है बचो आंधर प्रदेश इस बार कौन है आंधर प्रदेश है इसमें पहले नंबर पर ISSF विश्यू चेंपियंशिप शॉर्ट गन में भारत कौन से स्थान पर रहा बचो पिछले साल हुई थी पांचवे नंबर पर पिछले साल हुई थी International Shooting Sports Federation की अभी भी World Cup चल रहा है आपको पता होगा अभी भी चल रहा है बचो World Cup तो पिछले बार International Shooting Sports Federation की विश्यू चेंपियंशिप हुई थी Short Gun की है ना Short Gun की विश्यू चेंपियंशिप हुई थी उसमें भारत पहले नंबर पर नहीं पांचवें पर रहा था Italy पहले पर बचो ICC किसके साथ मिलकर Langik समानता को बढ़ावा देगी Langik समानता जानते हैं Gender Equality का मतलब है पुर्स और महिलाओं को बराबर मानना तो UNICEF के साथ मिलकर किसके? UNICEF महिला एशिया कप के फाइनल में भारत ने महिलाओं का एशिया कप जीता है बचो क्या जीता है? महिलाओं का एशिया कप भारत ने जीता है फाइनल में भारत ने जीता है बचो कौनसी बार जीता है सात्वी बार जीता है ठीक है सात्वी बार जीता है एश्या कप में हमने किस ने हराया हमने किसे हराया सिरलंका को हराया बचो किसको सिरलंका को कौनसे देश ने इंटरपोल की 90 महासभा की मेजबानी की है तो भारत ने नई दिल्ली में इंटर पोल, इंटरनेशनल पुलिस की क्या किये बचो, 90 वी महासभा की मेज़वानी भारत ने की है याद रखना है, भारत अफरीका रक्षा समवाद, यानि भारत ने अफरीका के रक्षा मंत्रियें उनकी मेज़वानी की, साथ में उसी टाइ पर हमारी डिफेंस एक्सपो भी होगा डिफेंस एक्सपो जो की दो साल में एक बार होता है दो साल में एक बार होता है डिफेंस एक्सपो बच्छो तो इस साथ में ये भी आयोजित किया गया ये कहां पर किया गया गुजरात के गांधी नगर में कहां गुजरात के गांधी नगर में बच्चो ठीक है कहां पे गुजरात के गांधी नगर में कौन सा राज्य है हिंदी भाषा में MBBS शुरू करने वाला देश का पहला राज्य है मद्यप्रदेश बना है हिंदी भाषा में MBBS शुरू करने वाला देश का पहला राज्य है राज्य है राजपती नाम रूप नाम का बच्चो ठीक है सुपर कंप्यूटर जो है उसकी शुरुआत की गई है आई आई टी गोआ हाटी में इराक के नए राष्टपती कौन बने हैं जली बताओ भई इसमें मैंने आपको बताया था कि जो राष्ट अलवी हैं तो पाकिस्तान के क्या हैं पाकिस अब ठीक है आवाज देखना जाना आवाज ठीक है अभी ठीक है आवाज जल्दी से बताओ अभी ठीक है अभी ठीक है हलो अभी भी अभी भी अभी भी एक बार और देखना देख बच्चो अभी ठीक है जल्दी बताओ एक बार अगर ठीक है तो अगर थमसब कर दो बच्चो चलो बहुत बढ़िया चलो ठीक है तो देखो पिछले सवाल पर पिछले से अगर बिगडी हो तो बच्चो आई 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 टी रास्पती द्रौबदी मुर्मूने किस आई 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 टी में परम कामरूप नाम के एक सुपर कम्प्टर की सुविधा शुरू की है तो अई आई आई टी गौाहटी में शुरू की है ठीक है एराग के ने रास्पती कौन बने है तो एराग के हैं इब्रहेम रैसी और बेंजमिन नितन्याहु पी-एम है कहा के फिलाल पी-एम है बच्छो कहा के है ये ये पी-एम है इजराइल के प्रधारमंति नरेंदर मोधी ने किस राज में बल्क ड्रग पार्क यानि ड्रग यानि जहां पर बड़ी मात्रा में बच्छो औश्धिय पर instruments ये जही बच्छो ये अनि सबसे ज्यादा हालत खराब इसमें किसकी बताई गई है ये क्याना पहले नमबर पे है ये कौन देता है ranking बंगलोर में एक public affairs center है पी-ए-स-ई public affair center है वो ये ranking देता है कहां शुरू हुआ है बचो यह शुरू हुआ है कहां विये वाडा में कहां विजय वाडा मुख्यमंतरी अमर्तम यशमान कारड तो ये कहां पे हरियाना में है? गुजरात में गुजरात में शुरू किया बचो कहां? गुजरात में साल 2012 में जो गरीबी रेखा से नीचे आते थे उनके लिए योजना शुरू की गई है बचो ठीक है? उनके लिए और दो लाख तक का इसमें health cover दिया गया है, कितने लाख तक का? दो लाख तक का health cover इसमें दिया गया है, बचो, 6-16 October 2022 तक, एशियाई weightlifting championship हुई, बचो, 6-16 October, यानि October 2022 में जो Asian weightlifting championship हुई, उसमें भारत की तरव से बस एक पदक जीता गया, वो किसने जीता? हरशदा गरूड न किसने? हरशदा गरूड ने बच्चो, केंद्र सरकार भारतिय भाषाओं में परियाप्त अध्यन सामगरी तयार करने के लिए, कितने बच्चो language center बना रहा है, कितने भाषा केंद्र, जो भारतिय भाषाएं हैं, उनमें परियाप्त पढ़ने का material उपलब्द हो, तो क्योंक सम्विधान की जो 8th schedule है, उसमें है ये 8 याद रखना है, ठीक है? चलो, तो ये हो गया, किस कंपनी ने भारत की पहली aluminum freight train wreck विक्सित की है, aluminum का जो आपका बच्चो company, जो होता है न, rail, rail की जो क्या होती है, जो एक डबबा होता है, तो लोहे का होता है, aluminum wreck बनाया है, freight माने मा धुलाई के लिए, ये बहुत मामलों में क्या रहेगा, बहतरीन रहता है बचो, परियावरण के हिसाब से भी ये बहतरीन रहता है, तो ये ये बनाया है, किसने बनाया है, हिन डाल को ने ये बनाया है, इस तरह का बनाया है, ध्यान रखना है, चलो, T20 World Cup में debut करने वाले सबसे कम उम्र में खेले, अयान खान इनका नाम है बच्चो, बंधन बैंक ने ब्रांड अम्बेस्टर किसको बनाया है, तो बंधन बैंक ने बनाया है बच्चो, सौरव गाउंगुली को, ठीक है, BCCI के पूर्व प्रमुख, फॉर्मर चीफ है ये किसके, BCCI के पूर्व प् रखना है, चलो बच्चो, तो कैरम चेंपियंशिप हुई बच्चो, वर्ल्ड कैरम चेंपियंशिप, तो भारत ने पुरुस वर्ग का भी खिताब जीता, और महिला वर्ग का भी खिताब जीता, तो कैरम चेंपियंशिप का, पुरुस वर्ग का और महिला वर्ग का दोनों खिताब किसने जिते? भारत ने. विश्व टीम टेबल टेनिस चेंपियनशिप, विश्व टीम टेबल टेनिस चेंपियनशिप जिसमें टीम खेलती है, बच्चो ध्यार रखना है, तो वो ही उसमें पुरुस वर्ग का भी विजेता महिला वर्ग का भी विजयता चीन याद रखना है विश्व टीम यानि टीम लेवल की वर्ड की टेबल टैनिस चेंपिन्शिप हुई तो ये चीन ने जीता है किसने जीता है चीन ने जीता है बच्चो फीफा का अंडर 17 महिला वर्ड कप हुआ भारत में हुआ था कहां पे हुआ था भारत में आपको पता होगा इस्पेन ने जीता किसने जीता इस्पेन जीता इसमें है ना इस्पेन जीता था इसका शुभंकर जो है वो क्या है सवाल बन सकता है इसका शुभंकर क्या है बच्चो तो इसका सुभंकर है ये बचो इभा इभा है क्या एक एशियाई टाइगर है इसका सुभंकर है इभा और ये एक एशियाई टाइगर है क्या है बचो एक एशियाई टाइगर है ये इभा जो है चलो किस देश के लेखक शेहान करुना तिलका को अपने उपन्यास के लिए 2022 का बुकर प्राइज मिला है तो बुकर प्राइज दिया गया है बचो स्रिलंका के शेहान किसको बचो शेहान करणा तिलका को 50,000 पाउंड की रासी मिलती है पुस्तक कौन सी लिखी है नो ने दस एवन मूंस और माली अलमेडा इनकी पुस्तक है बचो चो के इन्दी रेल मंत्री है अश्वनी वैश्णव उन्होंने भारत का पहला एल्यूमिनियम मालड हुलाई रैक जो हिंडाल को ने बनाया था कहां से शुरू किया भुवनेश्वर से शुरू किया कहां से भुवने इस तरह का जीव है बाईसन ठीक है तो ये छे बाईसन मंगाए हैं किसने स्रिलंका ने क्योंकि वहाँ पर इनका अस्तित्व खत्रे में हैं बच्चो ठीक है अस्तित्व खत्रे में गायब हो गए थे ये वहाँ अस्तित्व है इनका तो ये जो है बाईसन मंगाए हैं स्रिलंक तो आपको पता है आप तो ये इस साल आयोजित की जा रही है चार मार्च से शुरू होगी है ना चार मार्च से शुरू होगी 2023 में पहली WPL और इसके कौन बने है बच्चो टाइटल स्पॉंसर टाटा जो है इसके टाइटल स्पॉंसर रहेंगे विमेन प्रीमियर लीग के सब से महेंगी खिलाइड इसमें स्मिर्ती मंधाना की जो निलामी लगी है बोली लगी है अपने टीम के साथ उन्हें जोडने के लिए वो सबसे ज़ादा लगिए है बच्चो मैंस बैलांडी ओर आवार 22 तो बैलनडी ओर मिला था बच्चो करीम बंजो मा को किसको मिला करीम ब मैसी ने सबसे ज़्यादा बार जीता है बेलंडी और अवार्ड और महिला वर्ग में किसको मिला है 2022 का बेलंडी और अलेक्सिया पुटलेस को किसको बचो अलेक्सिया पुटलेस को मिला है महिला वर्ग में BCCI के नई अध्यक्ष कौन बने है बच्चो रोजर बिन्नी बने है BCCI के नई अध्यक्ष कटी भीहू कब मनाया गया तो इस बार मनाया गया ठारक टूबर को बच्चो असम का तोहर है कटी भीहू ठीक है कटी भीहू कौंगाली भी हूँ नाम से भी जाना जाता है जब बिलकुल कंगाली आ जाती है बचो घर में तब के लिए इसलिए कौंगाली भी हूँ यहनि जिस टाइम पर फसल वगएरा होती नहीं है उनके पास ठीक है तो यह हो जाएगा कटी भी हूँ ठीक है चलो किस देश के वग्यानिकों ने देश के टैनिस स्टार नुवाक जोकोविच के नाम पर एक बीटल का नाम रखा है तो बीटल का नाम रखा गया है नुवाक जोकोविच के नाम पर किस ने रखा है सरबिया ने रखा है बचो किस पिरसिद अमेरीकी तिहासकार को सरसयद उतकरस्थिता पुरुसकार दिया गया है तो यह दिया गया है जल्दी बताओ किसको क्या ये बच्चो किसको दिया गया है किसको दिया गया है क्या ये बार बरा मैटकाफ को दिया गया है सर सेयद उत्कृस्ता पुरुसकार उससे सम्मानित किया है ठीक है उससे सम्मानित किया है बचो किस पूर्व भारतिय रास्पती को प्रतिस्थित अनुवरत पुरुसकार प्रदान करने की घोशना की गई है तो एपी जे अब्दुल कलाम जो है उनको अनुवरत पुरुसकार देने की घोशना की गई है क्या की गई है एपी जे अब्दुलकलाम जो है उनको दिया जाएगा बच्चो ये पुरुसकार अनूवरत पुरुसकार किसने केंदर सरकार के पेंशन भोगियों के जीवन में सुगमता लाने के लिए बच्चो एक सिंगल इंटीग्रेटेड पेंशनर्स पोर्टल भविश्य लॉंच किया है भविश्य क्या है एक पेंशन से जुड़े हुए लोगों के लिए पोर्टल है क्या है पेंशन से जुड़े हुए लोगों के लिए एक पोर्टल है बच्चो और यह launch किया गया है डॉक्टर जितेंदर सिंग के द्वारा इसके द्वारा डॉक्टर जितेंदर सिंग के द्वारा बचो ठीक है अंतरास्तिय सौर गठबंदन जो है ISA International Solar Alliance जो है उसके अध्यक्ष और सहे अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है तो भारत और फ्रांस को इसका अध्यक्ष और सहे अध्यक्ष बनाया गया है बच्चो ठीक है भारत और फ्रांस को National Maritime Heritage Complex यानि हमारी जो बच्चो समुद्री विरासत जो है जो हमारी समुद्री विरासत है उसके लिए एक बनाया जा रहा है एक कम्प्लेक्स वो कहां पर बनाया जा रहा है बच् में या तमिलनाडू में या गुजरात के लोथल में तो गुजरात के लोथल में क्योंकि हमारी पुराने समय से लोथल जो हमारा बंदर गहा भी रहा था कब जो अपने हडपा वाली चीजें पड़ी होंगी न तो वहां बंदर गहा भी रहा था इसलिए वहां पर ये बनाया जा रहा है बच्चो लोथल गुजरात में सिंधिया संगरहले गौालियर में गाथा स्वराज की नाम की एक गैलरी का उदगाटन किया गया है किसने किया है बच्चो तो वो किया है अमिश शाह जो है किसने बच्चो अमिश शाह आपके ग्रहे मंतरी नाम दफा रास्टी उद गोशित कर दिया गया है आप से पूछा जाए गए नाम दफा नेशनल पार्क कौन से में है अरुनाचल प्रदेस में है बच्चो कहा है अरुनाचल प्रदेस में है नाम दफा नेशनल पार्क भारत सरकार के नए रक्षा सचिव नए जो हमारे डिफेंस सेक्रेटरी कौन बने बच्चों जो रोजाना क्लास लेते हैं उनको पता होगा कि थोड़ी सी तेज हमारी क्लास चलती है लेकिन उनने ये भी पता होगा कि उनकी भी हैबिट इतनी तेज पढ़ने की बन गई है अब कि वो जो दो घंटे में पढ़ते थे वो एक घंटे में पढ़ लेते हैं कम से कम current affair की बात करें तो इसलिए जो नए बच्चे केवल मंतली ले रहे हैं ये मंतली ऐसा नहीं है कि आप एक बार में कर जाओगे एक बार में तो होगी नहीं अगर आपने रोजाना की class नहीं ली तो आप एक बार में से नहीं कर सकते हो किसी भी कीमत पर या आपको 2 से 3 बार पढ़नी पढ़ेगी को 2 से 3 बार किसी को सकता है 4 बार भी पढ़नी पढ़ तो मैं इसलिए कहूंगा यह जैसे भी मैं पढ़ा रहा हूँ आप ऐसे पढ़ो एक बार दो बार तीन बार वीडियो देखनी पढ़ेगी जिन्होंने पहले नहीं देखा यानि एवरेज वही आ जाना है तीन चार तीन दो ढ़ाई घंटे की वीडियो चार बार देखेंगे तो दस घंटे है ना तो यानि मतलब टाइम लगता है चीजों को याद करने में पर स्पीड यही आपकी भी हो जाएगी आप चिंता मत करो य जादा स्पीड नहीं है धीरे धीरे यह चलो बचो तो नए रक्षा सचिव हो गए है अर्माने गिर्धर भारती रास्टी कॉंग्रेस के अध्यक्ष सिंपल है इसमें देखो कुछ समझना ही नहीं है तो जल्दी जल्दी करो इसको मलिक आरजुन खडगे बने है भारती रा वर्ल्ड की जो टीम की टेबल टैनिस चेंपियंशिप होती है पुरुस वर्ल का विजेता चीन महिला वर्ल का चीन बचो अंडर 17 जो फीफा का महिला वर्ल्ड का भारत में हुआ उसमें शुभंकर यानि मैसकट कौन है इभा है बचो है ना फ्रांसीसी ओपन बैडमिंटन बैडमिंटन टूनामेंट एक फ्रेंच ओपन होता है एक फ्रेंच ओपन होता है बचो वो फ्रेंच ओपन तो होता है किसका टैनिस का है ना एक फ्रांसीसी ओपन होता है बैडमिंटन टूनामेंट तो उसमें डबल्स का खिताब यानि दो खिलाडी दो खिलाडी के खिलाफ केलते हैं वो किस किस ने जीता था ये आपको याद रखना है सात्विक साई राज रंकी रेड़ी और चिराग शेती की जोडी ने बचो 36 वे राश्टी खेलों में सबसे कम उम्र के पदक विजेता सौर्य जीत खेर 10 साल के करीब की उम्रे केवल इनकी 10 साल और इन्होंने पदक तब जीता जब इनके बच्चो जो प्रतियोगिता थी उस प्रतियोगिता से कुछ दिन पहले ही बहुत जल्दी ही उससे कुछ ही दिन पहले इनके पिताजी की मिट्य हो गई थी तो एक बच्चे ने बच्चो खुद को है ना खुद को जो है तूटने नहीं दिया उनकी मौत के बाद भी और मेडल जीता सबसे कम उम्र के पदक विजेता बन कर दिखाया क्योंकि असलियत में मावाब भी तो यही चाहते हैं कि कुछ अच्छा करे बच्चा तो वो नहीं है उसके पिता जी चलेगे छोड़के उसने का कि कम से कम उनकी जो इक्षा थी उसे मैं पूरी करके दिखाऊंगा ठीक है तो इतना छोटा सा बच्चा सौरे जीत खेर शौरिय देखो शौरिय और जीत दौनों ही इसके नाम में है शौरिय और जीत शौरिय भी इसके नाम में है जीत भी इसके नाम में है तो इसे हरा भी कोई कैसे सकता है ठीक है बच्चो चलो यह हो जाएगा कान से पदड़ एशिया का सबसे बड़ा बच्चो संपीडित बायो गैस सयंत्र आप से पूछोएगा एशिया का सबसे बड़ के संगरूर में प्रधारमंतरी मोदी ने किस राज्य में Mission Life का मतलब है Lifestyle for Environment यानि Environment के लिए Lifestyle को हमें अपनी को बदलना है बदलना है बचो यह जो है शुरु किसके दवरा किया गया है ये गुजरात में PM मोदी के द्वारा लॉंच किया गया था ठीक है गुजरात में लॉंच किया गया था परियावरण की रक्षा के लिए विश्व सांखी की दिवस विश्व सांखी की दिवस हमारा जो है वो हमारा अपना नहीं पूछ रहे ये नैशनल नहीं ये विश्व का पूछ रहे हैं और ये मनाया जाता है 20 अक्टूबर को बच्चो क्या 20 अक्टूबर को क्योंकि सांखिकी में होता है डेटा का पूरी दुनिया में जो महत्व है उसे समझाने के लिए ये मनाया जाता है ठीक है चलो Freedom house internet freedom index में भारत की ranking इस बार बच्चो 51 चली गई थी कितनी 51 पिछले बार कितनी थी उड़न चास इस बार बच्चो जो internet की freedom के मामले में भारत 51 वे स्थान पे बच्चो ठीक है ठीक है फर्टिलाइजर वाली तो फर्टिलाइजर से ही संबंदित होगी बचो वन नेशन वन फर्टिलाइजर योजना भी इस बार लॉंच की गई वन नेशन वन फर्टिलाइजर ठीक है और बच्चो इसमें भारत नाम का भारत नाम का ब्रांड फर्टिलाइजर का शुरू किया गया किस नाम का भारत नाम का ब्रांड फर्टिलाइजर का शुरू किया गया आपको याद रखना है Mission School of Excellence कहां का है गुजरात का है बच्छो है ना गुजरात का है इसके लिए बच्छो World Bank ने और जो Asian Infrastructure Investment Bank है इन दोनोंने कितने करोड का रिन दिया है 500 करोड का रिन दिया है जो स्कूलों में बुनियादी धाचा है जो स्कूलों के लिए जरूरी चीजे हैं उनके निर्मान के लिए बच्छो Smart Classroom बनेगा लेब बनेगी उन सब के लिए दिया गया है बच्छो ठीक है टोटल खर्चा इसमें क्याएगा लगबग 10,000 करोड रुपे कितने 10,000 करोड रुपे अगले 5 सालों में जिसमें से 4500 करोड रुपे का रिण गुजरास सरकार को मिला है बच्छो क्रिस ग्रीको रेयोमन रेसलर ने अंडर 23 विश्व कुस्ती चेंपियंशिप में भारत के लिए पहला पदक जीता है बच्छो तो साजन भानवाला ने जीता है साजन भानवाला ने अंडर 23 विश्व कुस्ती चेंपियंशिप में क्या जीता है ये पदक जीता है याद रखना है भारत के किस चावल को विश्व में नंबर एक बासमती चावल ब्रांड के रूप में माननेता हुई है माननेता मिली है तो ये मिली है बच्चो इंडिया गेट बासमती चावल को किसको इंडिया गेट बासमती चावल को पांचवे खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहां आयोजित किये गए बच्चो मध्य प्रदेस में आयोजित किये गए ठीक है पहली बार खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2018 में, कहां पे? 2018 में, नई दिली में निहोंशू, निहोंशू नाम का एक पेपदार्थ है बच्चो एक पेपदार्थ है निहोंशू नाम का, उसके लिए GI टेग मांगा है भारत में पहली बार किसी ने पहली बार भारत में किसी ने मांगा है GI टैग और वो झापान ने मांगा है बचो किसने जापान ने मांगा है किस देश के लोगों को यूरोपीस अंसद के सीवस्स समान सखारोव प्राइज for Freedom of Thoughts बबचो सखारोव प्राइज for Freedom of Thoughts बहुत महत्पूर्ण है ये पुरुसकार कौन देता है आप से पूछा जाएगा यूरोपिय संसद ये देती है सकारोव प्राइज फूर फ्रीडम अफ थॉट्स किसके दौरा यूरोपिय संसद के दौरा दिया जाता है और बच्चों किस देश के लोगों को इस बार ये दिया गया है यूक्रेन के लोगों को ये दिया गया है ठीक है यूक्रेन के लोगों को दिया गया है भारत में पुलिस स्मिर्थी दिवस कब मनाया जाता है तो बच्चों क्या 21 अक्टूबर को 21 अक्टूबर को क्या पुलिस स्मिर्थी दिवस मनाया जाता है बिल्कुल 21 अक्टूबर को भारत में पुलिस स्मिर्थी दिवस मनाया जाता है इस रो किस वर्स चंद्रियान 3 लॉंच करने की योजना बना रहा है तो इस रो बना रहा है बच्छो चंद्रियान तीन जल्दी बताओ तेईस में तेईस में कब तेईस में मना रहा है बच्छो क्या तेईस में मना रहा है दोजार तेईस फीफा महिला वर्ल्ड कप का शुभंकर क्या है फीफा जो है बच्छो दोजार बाइस में तो अभी जो World Cup जो है बच्छो, पुरसों का खेला गया, 23 में महिलाओं का खेला जाएगा, इसका क्या रहेगा, तजुनी, इसका रहेगा बच्चो, तजुनी, इसका मस्कट रहेगा, तजुनी, 22 वाले का लाइब था, क्या था, 22 वाले का लाइब बच्चो, ठीक है, ये जो है कहां पे है ये बच्छो औस्टेलिया और न्यूजीलेंड ठीक है औस्टेलिया और न्यूजीलेंड में खेला जाएगा 2023 का ये जो वर्ल्ड कप है ध्यान रखना है कहां पे खेला जाएगा औस्टेलिया न्यूजीलेंड में और 22 का कहां पे खेला गया था कतर में खेला गया था कहाँ पर कतर में खेला गया था ठीक है चलो कहाँ पर खेला गया था कतर में अगला कुशन है हमारा किस प्लेटफोर्म ने भारत में अपना पहला ग्रीन डेटा सेंटर लांच किया है तो phone पेने किया है भारत में अपना पहला green data center किसने लॉंच किया है तो ये लॉंच किया है बचो phone पेने किस राज्य सरकार ने गिद्धों के संदक्षन के लिए एक panel का गठन किया है तमिल नाडू सरकार ने किया है गिद्ध हमारे एको सिस्टम के लिए बहुत महत्पूर है बच्चो आप पढ़ते हो जब इन्वार्मेंट आप पढ़ते हो जब जी विग्यान आपने देखा होगा तो उसके लिए एक संदक्छन केंदर बनाने की किसने किये गोशना तमिल नाडू सरकार ने किये है बच्च कौनसी राज्य से सरकार संपूर्ण टैक्सी उद्ध्योग के लिए एक एप लॉंच करेगी तो गोवा की सरकार गोवा की सरकार बच्चो एप्लीकेशन लेके आएगी जिसमें पूरे राज्य में जितने भी टैक्सी चालक हैं सब उस पर रजिस्टर कराएंगे ठीक है सब रजिस्टर कराएंगे इसको कहा जाएगा गोवा टैक्सी क्या बच्चो गोवा टैक्सी इसको कहा जाएगा याद रखना है भारत और किस देश की बीच बीओपी कृष्णा यानि बॉर्डर आउट पोस्ट कृष्णा का उद्गाटन किया गया है भारत और इसके देश के साथ बनाई है भारत ने, बंगलादेश के साथ, दस लाख नौकरी देने के लिए रोजगार मेले का शुभारंब किस ने किया, पी-म नरेंद्र मोदी ने शुरुआत की थी बच्चो, धन तेरस के मोके पर, कब धन तेरस के मोके पर, चीन में पार्टी के जो संस्थापक थे, माउच से तुंग, उनके बाद तीसरे कारेकाल के लिए बच्चों Communist Party के पहले नेता कौन बने हैं Communist Party में जो है चीन की उसने आज तक दो ही नेताओं को तीसरे कारेकाल की अनुमती दी है एक तो जिस जिसने बच्चों ये जो पार्टी बनाई थी उनका नाम था Mao Tse Tung और दूसरे Xi Jinping याद रखना है भारत के पहले Migration Monitoring System Migration माने जब एक आदमी दूसरी जिगए जाता है चाहे रोजगार की तलास में चाहे पढ़ाई के लिए चाहे किसी और काम के लिए तो Migration Monitoring System बनेगा पहला मुंबई में ठीक है मुंबई में जो बताएगा कि वहां से कितने लोग बाहर गए कितने लोग वहां आए इन सब को ट्रेक करेगा जिससे कि उन से संबंदित कोई योज न बनाई जाए तो असानी से बनाई जा सके बच्चो ठीक है चलो अन्ना मे वांग खिस देश की मुद्रा पर आने वाली पहली एशियाई अमेरिकी महिला बनेंगी बच्चो पहली एशियाई अमेरिकी महिला है नहीं अमेरिका में जाके उन्होंने नागरिकता ले ली थी वो एशियाई की तो अन्ना मेवांग जो हैं ये अमेरी की मुद्रा पर आएंगी, कहाएंगी बचो, अमेरी की मुद्रा पर आने वाली, पहली एश्याई अमेरी की, सात्वा आयरुवेद दिवस, जल्दी बताओ बचो, क्या तेईस अक्टूबर या चौवेस अक्टूबर, तेईस अक्टू क्या थाइलेंड ने रखा था, जल्दी बताओ, क्या थाइलेंड ने रखा था, बिल्कुल थाइलेंड ने रखा था, बच्चो, रास्तिय बौधिक संपदा पुरुसकार 2021 का और 2022 का, यानि जो बौधिक चीज़ें जादा करता है, ऐसा संस्थान, जो जादा बौधिक चीज आप रुसकार किसको मिला है, IIT मद्रास को मिला है, Great Indian Bustard, किस भारती है, राज्या केंद्र शासित प्रदेश का राज्य पक्षी है, जल्दी बताओ, क्या राजिस्थान का तो नहीं है, क्या राजिस्थान का है बच्चो, Great Indian Bustard, बिल्कुल, बहुत कम ऐसे पक्षी बचे है लेकिन ये जो है, कहां का है, राजिस्थान का स्टेट बर्ड है, The Cricket Association for the Blind, आपको पता है बच्चो, जो अंधों के लिए, यानि नित्रहीनों के लिए, जो हो रा था क्या बच्चो, एक World Cup, उसके Brand Ambassador कौन बने थे, यानि जो अंधेपन के सिकार हैं, जिनने दिखाई नहीं देता है, या बहुत कम जो है, बहुत हलका सा कोई दिखाई भी देता है तो, तो उन लोगों का जो World Cup था बच्चो, नेत्रहीनों का, उसके Brand Ambassador कौन बने थे, वो युवराज सिंग बने थे बच्चो, कौन? युवराज सिंग, जून 2023 में चंद्रियान 3 कौन लाँच करेगा हमारों तो भई एक ही है, इसरो, ठीक है, इसरो, इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाईजिशन, यही करने वाला है, लाँच, जूर्जिया मेलोनी, बहुत महत्पून सवाल है, किस देश की पहली महिला PM बनी है, तो इटली की पहली महिला PM बनी है, बच्चो, जूर्जिया मेलोनी, ठीक है, इटली रोम, याद रखना है, सेयुक्तरास्ट दिवस कब मनाया जाता है, तो सेयुक्तरास्ट की स्थापना हुई थी, 24 अक्टूبر 1945 में, कब 24 अक्टूبر 1945 में, इसलिए इसी दिन UN Day मनाया जाता है, भारत की स्थाई प्रतनिधी सेयुक्तराज्य में कोन है किस देश ने अन्वानशिक रूप से संसोधित भारतिय सरसों की प्रजाती, ब्रैसिका जंकिया की बच्चो अभी खेती शुरू की है, कॉमर्शिल खेती, क्या ये ऐस्टेलिया ने शुरूआत की है, बिलकुल ऐस्टेलिया ने शुरूआत की है, ये जेनेटिकली जो सरसों है भारत की, उसकी खेती किस ने शुरू की है, उस्टेलिया ने शुरू की है बच्चो, किस राज्य ने बच्चो की खिलाब साइबर अपराधू को रोकने के लिए कुझप, कुझप जल्दी बताओ, क्या करनाटक ने, क्या केरल ने, क्या करनाटक ने या केरल न होता है उसकी सूचना दी जा सकती है। मुख्य मंत्री है पिनराई विज्ञन याद रखना है। किस रास्टी है फिल्म पुरुसकार प्राप्त करता बंगाली फिल्म निर्देसक का निधन अभी हो गया था तो पिनाकी चौधरी का किसका पिनाकी चौधरी। काशी तमिल संस्कृतिक संबंध थे, उनको दुबारा से जीवित करने के लिए ये जो है शुरुआत की गई और ये किसके द्वारा बचो क्या संस्कृति मंत्रा ले क्या सिख्छा मंत्रा ले तो इस सिक्छा मंत्रा ले की पहल है किसकी सिक्षा मंत्रा लेकी फ्रॉम डिपेंडेंस टू सेल्फ रिलाइंस यानि पहले हम किसी पे डिपेंड थे अब सेल्फ रिलाइंस अब हम आत निर्भर हैं तो ये वाली जो किताब लिखी है ये भारत के पूर्व आर्बियाई गवर्नर रहे हैं और नाम है उनका डॉक्टर बिमल जालान क्या नाम है डॉक्टर बिमल जालान बच्चो हाल ही में फिप रेसी द्वारा सत्यजीत रे की कौनसी जो फिल्म है उसे सरसेस्ट भारतिये फिल्म घोशित किया गया है यही बचो एक यह संस्था है इसके द्वारा सत्यजीत रे जिनने ओसकर का लाइफ टाइम अचीमेंट अवार भी मिला था बचो तो उनकी कौन सी मूवी को बैस्ट भारतिय मूवी आज तक की घुशित किया गया है तो यह है पथेर पांचाली क्या नाम है पथेर पांचाली कौन देश के सबसे उदार परोपकर यानि जिन्होंने सबसे ज़्यादा क्या दिया है बचो सबसे ज़्यादा दिया है जिन्होंने क्या दान तो शिव नादर बने थे पिछले साल के लिए कौन शिव नादर बचो क यहाँ पर विश्व स्पाइस कॉंग्रेस का चौधवा संसकर्ण का आयोजन है तो आपको पता है ना महारास्ट में मुंबई में विश्व स्पाइस कॉंग्रेस का चौधवा संसकर्ण तो बच्चो यह कहाँ पर महारास्ट मुंबई में मिनी कोई थुंडी बीच और कदमत बीच जिनने ब्लू फ्लैग बीच की सूची में जोड़ा गया ब्लू फ्लैग बीच किनको बोला जाता है जो लगबग 33 फैक्टर देखे जाते हैं बच्चो कपड़े वगरा चेंज करने के लिए आपने जो वाश रूम वगरा मतलब चेंज रूम वगरा बना रखे हैं या नहीं तो ऐसे 33 फैक्टर देखे जाते हैं और उन फैक्टरों पर क्या अगर खरा उतरता है कोई बीच तो उसे ब्लू फ्लैग बीच का दरजा मिलता है तो जो हमारा लक्षदीप का लक्षदीप के जो दो धूइप हैं बचो मिनी कोई थुंडी बीच और कदमत बीच इनको ब्लू फ्लैग बीच का दरजा दिया गया कौन देता है Foundation for Environment Education कोई सरकारी संस्था नहीं है कोई UN की संस्था नहीं है बस ऐसे एक प्राइवेट संस्था है तो यह देती है और अब हमारे हां कितने हो गए हैं ब्लू फ्लैग बीच कुल मिला के 12 हो गए हैं कितने 12 बच्चो कौन सा देश कॉप 27 का मेजबान तो आपको पता है पिछ 2AE में होना है Saturn Awards 2022 में सरसिस्ट अंतरास्टिय फिल्म का अवाड किसको मिला है तो ट्रिपल आर को मिला है बच्चो ठीक है ट्रिपल आर को मिला लॉस एंजलिस में होते हैं यह पचासवे क्या एनिवर्सरी Saturn अवाड पचासवे अवाड थे Saturn अवाड इसमें बेस्ट इंटर बेस्टू बर्स किसका नवर्स है तो क्या गुजरात का है गुजरात का है बच्चो और खास तोर पर व्यापारी व्यावसाई वगेरा इस दिन अपनी पुरानी बहीयों को बदलके नई बही ले आते हैं उनके लिए खास तोर पर यह नवर्स है ठीक है चलो अगला सवाल ह हमारा, 2023 में Interpol महासभा की मेजबानी कहां होगी, आपको पता है, पिछले साल, यानि 2022 में तो भारत में हुई, ठीक है, 90-वी महासभा थी इस बार 91-वी महासभा क्या है, वियना में होगी, क्या वियना में होगी, बिलकुल वियना में होगी बच्चो 91 सेरिं नामग्याल जो है ले से उन्होंने मैं भी सुभास नाम का जो है बच्चो शुरुआत की अभियान ये क्या बताएगा कि सुतंतरता संगराम में सुभास चंद्र बोस जी का जो योगदान था उसके बारे में जागरुकता ये पैदान करेगा ठीक है कौन सा ब्रांड भारत में एक अरब डॉलर का भी बना है हाल ही में स्प्राइट बना है बचो कौन स्प्राइट बना है किस देश की संसद में पहली बार महिला संसदों की संख्या पुरुसों से जादा तो ये तो भई कहां की में, न्यूजी लेंड की में, न्यूजी लेंड ही वो देश था, जिसने महिलाओं की, महिलाओं की जो बच्चो सेलरी थी, वो सब जितनी बच्चो पुरसों की थी, उसके बराबर की थी, बी सी सी आई, किरकेट वाली जैसे जिसके बाद में बी सी सी आईने भी कर दी थी ठीक है, तो महिलाओं की जो सेलरी भराबर की थी किसने की थी बचो इस ने की थी याद रखना है, ठीक है नियू जीलेंड ने सबसे पहले की थी याद रखना है आपको, हाल ही में किस छेत्रिय गुट के साथ भारतिय संबंदों की तीसवी वर्सगाठ मनाई गई है तो भारत ने आशियान के साथ 2022 में अपने संबंदों की तीसवी वर्सगाठ मनाई थी भारत ने किसके साथ आशियान के साथ बच्चो अंतरास्ति ये नागरिक उड्डिन संग्छन है एक इकाओ, कहाँ पर है बच्चो इकाओ जो है कहाँ पर है Montreal, Canada में ठीक है? Montreal, Canada में इसका मुख्याले है तो इसकी एक समीटी होती है वायू परिवहन समीटी वायू परिवहन समीटी इसकी होती है वायू परिवहन समीटी यानि Air Transport Committee तो बचो उसके अध्यक्ष के रूप में किसे निक्त किया गया है भारत की तरसे डॉक्टर शेफाली जुनेजा को अध्यक्ष बनाया गया बचो अध्यक्ष बनाया गया भारत ने दूसरी बार ही इसकी अध्यक्षता की है 28 साल बाद ये की है बचो इस कमेटी के अध्यक्ष दुनिया के 10 सबसे बिजी एरपोर्ट में शामिल हुआ तो बच्चो दिल्ली का जो एरपोर्ट है वो दसवे नंबर पे सबसे बिजी एरपोर्ट बना ठीक है दुनिया का दसवा सबसे बिजी किसने भारतिय पुरुस और महिला किर्केटरों के लिए समान वेतन की घोशना की तो BCCI ने समान वेतन की घोशना की थी ध्यान रखना है सिंबेक्स भारत और किस देश के बीच में होने वाला एक समुद्री अध्यास है ध्यान रखना सिंबेक्स सिंगापुर इंडिया मैरी टाइम यानि समुद्री है ये तो बच्चो ये सिंगापुर के साथ भारत का होता है किसके सिंगापुर एवियेशन एनलिक्टिक्स कंपनी है एक उसके नुसार दुनिया का सबसे वेस्ट हवाई अड़ा अक्टूबर 2022 तक कौन सा था तो बच्चो हर्फिल्ड जक्षन अटलांटा इंटरनेशनल एरपोर्ट कहां पर है अमेरिका में है ये सबसे ज़ादा बिजी हवाई अड़ा था विश्व हिंदी सम्मेलन की मेजबानी करने वाला प्रशांत छित्र का पहला देश पैसिफिक ओशन में जो पड़ता है तो फिजी में हुई है बच्चो कहां पर 15 से 17 फरवरी 2023 तक 12 विश्व हिंदी सम्मेलन पहला नागपुर में हुआ था कहां 1975 में 11 हुआ था मौरिशस में कहां बच्चो 11 मौरिशस में ये है फिजी याद रखना है ये फिजी है यहाँ पर याद रखना है बच्चो कौनसी राज्य सरकार साइबर इंटेलिजेंस यूनिट इस्थापित करेगी तो महरास्ट की सरकार करेगी साइबर क्राइम से क्या करने के लिए बच्चो साइबर क्राइम से लड़ने के लिए ठीक है, साइबर क्राइम के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए महरास्च सरकार करने वाली है, चिनाब वाईट वाटर राफ्टिंग महुसव, शिबनोट कहाँ पर शुरू हुआ, चिनाब नदी, बच्चो का उदगाटन किस ने किया तो बच्छो आयुष से सम्मंदित मंत्री कौन है ठीक है सर्वानंद सोनोवाल बंदरगाह के मंत्री भी रही है और आयुष मंत्राले के भी है तो इन्होंने शुरू किया याद रखना है ठीक है भारत की वायु सेना ने किस देश के साथ क्या गरुन का सात्वा संस्क्रण शुरू हुआ था बच्छो है ना तो भारत किस के साथ करता है फ्रांस के साथ करता है देश का 33 हाथी रिजर्व कौन सा है जिसे हाल ही में केंद्र सरकार से मंजूरी मिली थी तो तराई है क्या वो तराई हाथी रिजर्व बिलकुल future बहुत bright है जो आगे चलके बच्चो बहुत बड़े businessman जिसनका बहुत बड़ा नाम होने की उम्मीद है तो वो कौन है आकाश अंबानी है कौन है बच्चो आगे आने वाले में तो आकाश अंबानी है और एकमात तरभारतिय थे डोने टस्क लुहांस्क जापो रिजिया और खेरसान ये चार हिस्से हैं ये चार जगे थी जिने रूस ने अपना घोशित कर दिया रूस ने का ये हमारे छेतर हैं तो एक कहां के थे बच्चो क्यों कि रूस और यूक्रेन के बीच में चल रहा है युद्ध तो इन पर आने खिलाडी खेलते हैं Road Safety World Series का खिता जीता बचो India Legions ने किसने? India Legions ने उसके कप्तान कौन थे? सचिन तंदुलकर ठीक है? तो Road Safety World Series का खिताब सचिन तंदुलकर ने जीता था बचो याद रखना है भारत का जो निरवाचन आयोग है उसने All India Radio के साथ एक मतदाता जाग रूखता है नहीं वोटर्स को अवेर करने के लिए एक कारेकरम शुरू किया जिसका नाम क्या था मतदाचा जंक्षन कितनी सिरीज, कितनी बच्चों इसमें कड़ी एपिसोड आएंगे, 52 एपिसोड इसमें आएंगे, कितने 52 एक से साथ अक्टूबर 2022 तक कहां पर पंधरवा अंतरास्तिय सूफी रंग महसव, तो सूफी से संबंदित जगे कौन सी है, अजमेर तो सिंपल सी बात है, ये कहां पर होगा, अजमेर में होगा बच्चों ठीक है, वर्स 2022 के लिए 32 बिहारी पुरुसकार, बिहारी पुरुसक दिया जाता है, केके बिढ़ला फाउंडेशन के द्वारा, कब से दिया जा रहा है, 1991 से ये दिया जा रहा है, ठीक है, चलो, तो बिहारी पुरुसकार दिया जाता है, ऐसे व्यक्ति को, जिसने क्या लिखा हो, जिसने राजिस्थानी भाषा में, या हिंदी भाषा में किसको मद्धू कांकरिया को IBSF World Billiards Championship में 25 वर्ल्ड टाइटल किसने जीता है बच्चो IBSF World Billiards Championship हुई World Billiards Championship में बच्चो पंकज आडवानी ने खिताब जीता है किसने जीता है? पंकज आडवानी ने खिताब जीता है पंकज आडवानी ने याद रखना है 10 से 12 एक्टूबर 2022 तक कहां पर सतत परवतिय विकास सिखर सम्मिलन आयोजित किया गया बच्चों सतत परवतिय विकास यह नहीं परवतिय विकास के लिए जो परवत से संबंदित जो हैं विकास है उसके लिए सम्मिलन हुआ कहाँ पर बच्चो लेह में हुआ कहाँ पर लेह में टाइम्स हायर एजुकेशन जो इसने एक युनिवर्स्टी रैंकिंग घोशित की थी बच्चो उसमें सबसे उपर कॉन सी संस था है आपको बताया था ना के एक भी नहीं है सत्रे सो निन्यानवे में भारत के कितने हैं पिछित्तर हैं याद रखना है है ना दो सो पचास से तीन सो के बीच में भारत का एक ही एकेवल ए आई आई एस सी है ना इंडिन इस्टिटूट आफ साइंस बंगलूरू लेकिन सबसे उपर कौन सा है Oxford विस्विद्याले कौन सा Oxford University अंतरास्तिय सिक्षक दिवस कब मनाया जाता है बचो तो 5 अक्टूबर को अंतरास्तिय सिक्षक दिवस मनाया जाता है किस राज्य में पहली बार P.A.C की एक महिला बटालियन बनी है तो P.A.C की पहली बार महिला बटालियन बनी है उत्तर प्रदेश में बच्चो Gulf Oil Lubricants एक कंपनी है Gulf Oil Lubricants उसने किसे अपना ब्रांड अम्बेस्टर बनाया है स्मृती मंधाना को बनाया है बच्चो F.I.H. Player of the Year पुरुस वर्ग में किसे चुना गया जो Player of the Year मैंने बताया था आपको दोनों गोल कीपर भारत के थे सविता पुनिया और बच्चो दूसरे पुरुस में कौन पियार सिर्जेस लेकिन जो Player of the Year भारत के हर्मन प्रीत सिहिंग कौन हर्मन प्रीत सिहिंग और महिलाओं में फेलिस अलबर्स को मिला ठीक है फेलिस अलबर्स महिलाओं में यानि चार में से तीन भारत के जीतने वाले थे खिताब ठीक है बेन बरना के डगलस डायमंड और फिलीप डायविक को किस छेतर में नोबिल दिया तो बच्चो इनको कहां पर गुजरात में बच्चो कहां गुजरात में किस सहर ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार 2022 जीता है तो हैदराबाद ने जीता है वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार 2022 बच्चो ठीक है 20 अक्टूबर से वेश्विक जलवायू शिकर सम्मिलन वैश्विक युवा जलवायू सिखर सम्मेलन शुरू हुआ था कहाँ पर बांगला देश में बच्चो कहाँ पर हुआ था ये बांगला देश में भारत का पहला उर्ध्वादर लिफ्ट पुल जो लिफ्ट चलेगी बच्चो ठीक है पंबन रेल पुल का निर्मान किस राज्य में हो रहा है तो जल्दी बताओ क्या वो तमिल नाडू में या अंदर प्रदेश में तमिल नाडू में पहला लिफ्ट पुल जो है बनाया जा रहा है भारत का ठीक है कहाँ पर तमिल नाडू में दुनिया की सबसे उची शिव पृतिमा शिव पृतिमा कहां बनी है जल्दी बताओ बचो क्या प्रियाग राज या नाथ द्वारा या गोरकपुर तो नाथ द्वारा में राजिस्थान का जो नाथ द्वारा है उसमें बच्चों दुनिया की सबसे उंची भगवाश शिव की प्रतिमा, नाम क्या दिया गया है उसको? विश्व स्वरूपम विश्व स्वरूपम उसको नाम दिया गया है 379 फिट उची है कितनी है 379 फिट उची राजिस्थान का राज समंद जिला है जगए है नाथ द्वारा है नाथ तो शिव जी कोई बोलते है नाथ इसलिए ये तो आपको आसानी से याद हो जाएगा Operation Garud किस से जुड़ा हुआ है बच्चो CBI से जुड़ा हुआ है ठीक है जो मादक पदार्थ है जो अवैद तसकरी होती है ड्रग्स वगरा की उसके खिलाफ शुरू किया गया Operation Garud किसने शुरू किया गया बच्चो इसके द्वारा CBI के द्वारा हिमाचल प्रदेश ने पुलिस की सहायता के लिए कौन सा एप लॉंच किया है क्या सत्य निस्था एप लॉंच किया है सत्य निस्था एप लॉंच किया है इसके द्वारा बच्चो पुलिस की सहायता के लिए ये क्या करेगा अपराधियों का एक डेटा बेस तयार करेगा अपराधियों का एक डेटा पूरी तरह से comprehensive तयार करेगा इससे यूज किया जा सकता है आगे ठीक है चलो हाल ही में 400 T20 मैच खिलने वाले पहले भारते खिलाडी कौन बने है T20 चाहे वो IPL का हो चाहे किसी भी लेवल का हो 400 T20 मैच खिलने वाले पहले खिलाडी कौन बने बच्चो रोहित शर्मा बने है 4000 T20 रन बनाने वाले भारत के कौन बने थे विराट कोहली लेकिन वो international रन थे कैसे T20 international में 4000 रन विराट कोहली बच्चो बने है ध्यान रखना है यह होगे बच्चो पार्ट वन पार्ट वन कर लिया जो पार्ट वन है मुश्किल से 20-25 मिर्ट का है एक बार देख लीजिए जब आप रिविजन करेंगे ना इस क्लास का तो अगर पार्ट वन का दो बार करेंगे तो पार्ट वन का बस एक ही बार करना इतना ही उसकी importance है ठीक है और लगभग जब इस वीडियो को बने हुए यानि अक्टूबर की वीडियो है नवंबर दिसंबर यानि जून जुलाई के बाद इसको सेकेंड पार्ट को आप परो तो कर लेना वरना मत करना बेसे जून जुलाई तक ही बस इसके आने की संभावना रहेगी जादा ठीक है चलो बचो देख लेते हैं जल्दी से हाल ही में किसने लोक नायक जैप्रकास नारायन की एक 14 फिट उची पृतिमा का अनावरन किया है तो ये किया है अमिश्या जो ग्रह मंतरी है कहाँ पर बिहार के सारंड जिले में लोक नायक जैप्रकास नारायन जो है उनकी 14 फिट उची पृतिमा का अनावरन किया है ठीक है चलो लोक नायक जैप्रकास नारायन किश वेस्विक ब्लॉक ने क्रिप्टो असेट रिपॉर्टिंग फ्रेमवर्क बनाया है Organization for Economic Corporation and Development तो Cryptocurrency से संबंदित जो सूचना है उनके आदान प्रदान के लिए ये बनाया गया है विद्युत एवं नवी कर्णिय उर्जा मंत्रियों का सम्मेलन कहां हुआ था जल्ली बताओ कि राजिस्थान में तो नहीं हुआ था राजिस्थान में हुआ बच्चो विद्युत और नवी कर्णिय उर्जा मंत्रियों का राजिस्थान के उदैपुर मैं ठीक है है ना? राजिस्थान के उदैपुर मैं कौन संसध आई पियू पैनल में शामिल हुई है इंटर पार्ल्या मिन्टरी यूनियन IPU एक union है जिसमें 15 सदस से रहते हैं बच्चो इंटरनेशनल लेवल के तो उसमें भारत के एक सांसद शामिल हुई है उनका नाम क्या है अपराजिता सारंगी उनका नाम है ठीक है अपराजिता अंतरास्ति एक गरीबी उनमूलन दिवस मनाया जाता है 17 अक्टूबर को कब 17 अ अभ्यास है किसका परमानू अभ्यास है इस्टीड फास्ट नून तो ये नाटो का है बच्चो किसका है ये इंपोर्टन कुशन है ठीक है इसे पार्ट वन में भी रख सकते थे हम बच्चो किसने अपना वार्सिक परमानू अभ्यास इस्टीड फास्ट नून की घोशना की तो नाटो ने की है, इसने नाटो ने, किसने चन्डीगर में, जीव मिलखा सिंग, इन्वितेशनल गॉल्फ टूर्नामेंट जीता है बचो, तो गगंजीत भुलर नाम के गॉल्फ खिलाडी है, गगंजीत भुलर का संबंद किस से बचो, गॉल्फ से है, ध्यान रखना है, ठ चंडीगड में जी मिलखा सिंग इन्विटेशनल गोल्फ टूर्णामेंट वो गगंजीत भुलर ने जीता है अदिती अशोक का संबंध भी किस से है बच्चो अगर पूछा जाए तो इनका संबंध भी गोल्फ से है जल जी वन मिशन लक्ष प्राप्त करने वाला एक मात्र राज्य है जल्दी बताओ क्या सिक्किम है या तमिल नाडू है सिक्किम है या तमिल नाडू तो बच्चो ये है तमिल नाडू किसानों के लिए बहुत सारी पहल जो है जिसमें भारत यूरिया बैग मैंने बताया था वन नेशन वन फर्टिलाइजर ये सब शुरू किसने किया था पी-एम मोधी ने शुरू किया था बच्चो किसने पी-एम मोधी ने किस नाम से यूरिया बैग तो भारत नाम्स का यूरिया बैग भी लॉंच किया गया था ठीक है भारत नाम का यूरिया बैग भी लॉंच किया गया था इंडिया पोस्ट भारत का जो डाक का वेस्ट बंगाल सरकिल है उसने रास्टी डाक सप्ताह के दोरान कौन सा मुबाइल अप लॉंच किया तो पोस् का जो सीजन चल रहा था ना रवी का सीजन तो उसमें बढ़ा गया MSP मिनिमम सपोर्ट प्राइस कभी-कभी पूछ लेता है सबसे ज़्यादा कौन सा बढ़ाया गया तो मसूर में सबसे ज़्यादा बढ़ोत्री की गई मसूर में 500 रुपे क्विंटल की बढ़ोत्री की गई बचो गयहू की MSP कितनी बढ़ाई थी 110 रुपे जोकी कितनी बढ़ाई थी 100 रुपे ठीक है जोकी बढ़ाई थी 100 रुपे MSP वो दर है जिस पर जो सरकार है ना कम से कम उतनी कीमत पे करती है किसान से उसकी फसल लेने के लिए खरीदने के लिए बचो ठीक है चलो तो मसूर पर सबसे ज़्यादा 22 विश ब्लोक्चेन सिखर सम्मेलन दुबई में हुआ था कहाँ पर दुबई में हुआ था बच्चो 19 अक्टूबर को गुजरात में इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉंक्लेव का उद्गाटन किस ने किया तस्वीर लगी हुई है पीम मोदी ने किया मेघा कायाक महसब बच्चो कहां का है मेघाले का वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व किस राज्य में है मध्य प्रदेश में है बच्चो कहां पर मध्य प्रदेश में है पहला सरकारी अंग्रेजी माध्यम कॉलिज राज्य का पहला सरकारी अंग्रेजी माध्य हम college किसके द्वाला शुरू किया गया, तो ये तिरपुरा के द्वाला शुरू किया गया, तिरपुरा में पहला, MBBS हंदी में किसने शुरू किया, मद्य परदेस ने सबसे पहले शुरू किया, बच़ों, याद रखना है, ठीक है, सबसे अधिक प्रदूशन फैलाने वाली और द्योगिक इकाईयों की सूची बनाएगा जारखंड और फिर उनको responsible ठहराएगा कि आपने सबसे ज़ादा प्रदूशन फैलाया अब आपकी ये जिम्मेदारी है तो ये हो जाएगा बच्चो जारखंड वैश्विक मीडिया और सूचना साक्षरता सब्ता कब मनाया गया बच्चो ये मनाया गया है 24 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक गया था बच्चो लेकन एक होती है black list जिसे बोला जाता है high risk country यानि जिन को ये माना जाता है कि या तंकवाद को बढ़ावा देते ही देते हैं तो उसमें शामिल किया गया था किसको म्या मार को उसमें पहले से ही कौन कौन देश सामिल है उत्तर कोरिया और इरान उत्तर कोरिय गया था लेकिन तुर्की शामिल था ठीक है तुर्की है उसमें शामिल था किसमें ग्रे लिस्ट में आयोध्या दीपोस सब में कितने लाख दिये जलाए गए और वल्ड रिकॉर्ड बना 15.6 लाख बचो 15.76 लाख कौन सा देश चीन को पचार कर भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात बाजार यानि जहां पर भारत कुछ भेजता है एक्सपोर्ट करता है तो चीन को पीछे छोड़कर नीदरलेंड तीसरे नमबर का भारत सबसे ज़्यादा चीज़ें भेजता है अमेरिका को फिर बच्चों UAE को तीसरे नमबर पर चीन की बजाए कौन बन गया था नीदरलेंड बन गया था संपत्तिकर में राहत देने के लिए कहां पर उपराज जेपाल ने एक समरधी 2022-23 नाम की एक मुस्त संपत्तिकर माफी योजना का शुभारम किया यानि एक मुस्त अगर आप पैसा जमा कर दोगे तो जो संपत्तिकर है क्या है जो आपका प्रोपर 17 वैक्सीन लांच की तो चीन ने लांच की थी बच्चो है ना और हमने नेजल वैक्सीन लांच की थी इनकोवैक हमने यानि इंडिया ने इनकोवैक भारत बायो टेक ने की थी बच्चो इनकोवैक किस राजज ने महिलाओं के अनुकूल परियतन यानि ऐसी परियतन जो महि किसने केरल ने की? महिलाओं के अनकूल पडियेटन किसने शुरुआत की, बच्छो? केरल ने इसकी शुरुआत की थी. नासा का जो हालिया प्रजक्ट है, ड्रैगन फॉलाई, वो किस ग्रह के चंद्रमा पर खोज करने के लिए है? तो Dragonfly किसका है बच्चो वो है NASA का क्या project और ये सनीग रहे के सनीग रहे के चंद्रमा टाइटन पर पहुँचेगा कहा पहुँचेगा टाइटन पर पहुँचेगा ये बच्चो दोजार चौटिस तक पहुँचने की उम्मीद है ठीक है स्टॉर्म कोस्टर जिसे गनीज वर्ल रिकॉर्ड द्वारा विश्व का सबसे तेज वर्टिकल लॉंच रोलर कोस्टर घुसित किया गया है वो कौन से देश में स्थित है UAE, UAE का बच्चो दुबई है ना क्योंकि दुबई UAE में है तो UAE आप से पूछा जाए तो ठीक है शेहर पूछे तो दुबई बता देना और अगर देश पूछे तो UAE आएगा जैसे हमारे सवाल में गलती से दौन आप्चन हो गए है तो दौन आप्चन उसमें नहीं आएंगे क्योंकि दुबई कहां आता है? दुबई आता है UAE में दुबई कौन सी जगह है? UAE के अंदर ही जगह है दुबई ठीक है? चलो अगला कुशन है हमारा देश की सबसे बड़ी पुरुस प्रतियोगिता मिस्टर इंडिया किसने जीती थी? जल्दी बताओ बच्चो क्या ये जीती? विनीत शर्माने? बिल्कुल विनीत शर्माने बच्चो आस्रा पेंशन किस राज्य सरकार किया हे? क्या ये तелंगाना किया है? आस्रा पेंशन तेलंगाना किया है बच्चो तो व्रद्ध लोगों को पेंशन दी जाएगी, विद्वाओं को, AIDS की जो रोगी है उनको दी जाएगी बच्चो सारी रिक रूप से अक्षम व्यक्ति यानि सारी रिक तोर पर जो ज़्यादा मजबूत नहीं है उनको भी दी जाएगी ये सब उनको दी जाएगी बच्चो ठीक है चलो ये दी जाएगी pension तो ये कौन सी नाम से है आसरा pension ये कहां किये तेलंगा ना किये बच्चो साइबर सुरक्षा अभ्यास पावर एक्स दोजार बाईस का आयोजन किस ने किया तो भारत में एक बच्चो क्या है CERT Computer Emergency Response Team कहां की इंडिया की तो ये CERT इन जो है इसके दौरा साइबर सुरक्षा अभ्यास पावर एक्स दोजार बाईस का आयोजन किया गया था ध्यान रखना है कि इंडिया मंत्री मंडल ने उत्तर पूर्व के लिए एक नई योजना शुरू की है उत्तर पूर्व के लिए बच्चो उसका नाम क्या है प्रधान मंत्री विकास पहल जैसे PM डिवाइन थी ना वो भी कहा के लिए है उत्तर पूर्व के लिए बच्चो कौनसी उत्तर पूर्व के लिए है PM डिवाइन उसी तरह प्रधान मंत्री विकास पहल भी नौर्थीस के लिए है किस राज्य सरकार ने उद्योगिक पार्क नीती लागू की है तो जार्खंड करेगा उद्योगिक पार्क बच्चो ठीक है 55 करोड रुपे तक की सबसीड़ी दी जाएगी उन कंपनियों को जो एक उद्योगिक पार्क बनाएंगे उद्योगिक पार्क का मतलब जिस पे बहुत सारी फेक्ट्रियां हों, कंपनी हों, दुनिया भर के रोजगार हों, इन के लिए बच्चो ठीक है, तो ये किसके दोरा जहारखंड सरकार की पहल है, विश्व मानसिक स्वास्थ दिवस 10 अक्टूबर को मनाया जाता है, कब 10 अक्टूबर को, किसने लखनव में इंडि रोड कॉंग्रिस का उद्गाटन, 2022 में कहा हुआ, लखनव में हुआ, और रोड से संबंदित मंत्री हैं, नितिन गड करी, कौन? नितिन गड करी, तो इन्हों नहीं किया था बच्चो, महाकालेश वर मंदिर मध्यपरदेश के किस सहर में है, इसके लिए बच्चो एक इसक पंजाब चार भागवानी स्टेट स्थापित करेगा, पंजाब चार भागवानी स्टेट स्थापित करने वाला है, बच्चो, पहला पक्छी उतसव 2022 का कौन से केंदर शासित प्रदेश में हुआ है, तो जम्मू कश्मीर ने अपना पक्छी उतसव सुरू किया था, कहां पर पहलगाम में, कहा पहलगाम में, ओनलाइन जुए का निशेद और आऊंलाइन गेम का नियमन अध्यादेश 2022 किस राज्य में लागु हुआ। जो ओनलाइन गेम से संबंदित है मान सकते हैं, एक नियम कानून बना दिये गए, काइदे बना दिये गए, किस में बनाए है बचो, किस ने बनाए है, तमिल नाडू ने बनाए है, अंतरास्तिय सौर गटबंधन की पांच्वी सभा का मेजबान, अंतरास्तिय सौर गटबंध ISA की अभी 5वी सभा हुई इसका अध्यक्ष कौन है बचो भारत है ISA का इसका सहध्यक्ष कौन है कौन है फ्रांस है बचो इसकी 5वी बैठा क्योई उसका मेजबान कौन था भारत उसका मेजबान था कौन से देश में फुटबॉल मैच के दौरान 174 लोगों की मौत हो गई थी तो इंडोनेशिया में बच्चो फुटबॉल मैदान फुटबॉल मैच के दोरान भगदर मच गई थी उसमें 174 के करीब लोग और भी जादा भी मर गे थे बाद में संख्या थोड़ा बहुत उपर नीचे आ सकती है ठीक है चलो तीसरी वंदे भार बारत एक्सप्रेस ट्रेन जिसका उदगाटन किया गया था क्टूबर में किन सहरों के बीच देखो ध्यान रखना है आपको मुंबई और गांधी नगर के बीच में शुरू ही थी मुंबई और गांधी नगर वाली की खासियत क्या थी कि पहली ट्रेन थी जो दो राजधा गांधी नगर गुजरात की और मुंबई महरास्त की ठीक है पहली वंदे भारत चली थी नई दिल्ली और वारानसी के बीच और दूसरी चली थी नई दिल्ली और कट्रा के बीच ठीक है दूसरी नई दिल्ली और कट्रा के बीच में चली थी याद रखना है भारतिय बढ़ावा देने के लिए कौनसी कंपनी के साथ भागीदारी की है? क्या Google के साथ किये बच्चो? क्या Google? बिलकुल भारतिय संस्कृती संबंद परिस्ट जो है. ICCR उसने बच्चो क्या किया है? उसने किस के साथ? गूगल के साथ मिलकर किसको बढ़ावा देने के लिए? बच का पहला CNG टर्मिनल कौनसे भारतिय राज्य में बनेगा? तो गुजरात में बनेगा बच्चो कहां पर? भावनगर में. गुजरात के भावनगर में वर्ल्ड's first CNG टर्मिनल जो है उसका foundation stone यानि की आधार सिला रखी गई बच्चो ठीक है? उसकी आधार सिला रखी गई थ इसमें पहले नंबर पे कौन था? क्रेड. कौन सा बच्चो? क्रेड. जिसके माध्यम से बहुत सारे बिल वगएरा जो हैं पे किये जाते हैं. आपने सुना होगा इसके बारे में ना क्रेड जो है. चलो. कौन सा सहर सूचना तक सारभामिक पहुँच के लिए international day पर एक सम्म ताशकंद में हुआ था. कहाँ पर? ताशकंद में हुआ था. इसका अदेश्यता अगर भई सूचना पर सबका अधिकार है. वो सब तक मिलनी चाहिए. जो भी सूचना है वो सब तक पहुँचनी चाहिए. ठीक है? चलो. अडानी ग्रीन ने भारत के किस शहर में दुनिया क सबसे बड़ा पवन सौर उर्जा सैंत्र. यानि पवन उर्जा भी है, उसमें सौर उर्जा भी है, विंड एनर्जी भी है, सोलर एनर्जी भी है. तो इस सैंत्र चालू किया है. अब किसने बच्चों? अडानी ग्रीन ने? जैसल मेर में. कहां पर? जैसल मेर मेर में 600 का रहेगा कितने का 600 मेगावार्ट का विश्व विकास रिपोर्ट बहुत पूछा जाता है बच्छों है न जैसे मानव विकास रिपोर्ट है Human Development Report ये किसके द्वारा जारी की जाती है ये जारी की जाती है UNDP के द्वारा और इसमें एक क्या आता है बच्छों इसमें HDIE मानव विकास सूचकांक भी इसी के अंतरगत आता है ठीक है तो विश्व विकास रिपोर्ट किस स्था के द्वारा जारी की जाती है तो ये जारी की जाती है World Bank के द्वारा, मानव विकास रिपोर्ट, UNDP के द्वारा, विश्व विकास रिपोर्ट, इसके द्वारा जारी की जाती है बचो, World Bank के द्वारा याद रखना है, किरिस भारतवनसी को, विश्व स्वास्थ संग्ठन के, जो Executive Board में, अमेरिका का Representative Nukth किया गया है, अमेरिका का प्रतिनिधी निक्ट किया गया है, डवलु एचो के कारेकारी Board में, उनका नाम क्या है, डॉक्टर विवेक मूर्ति, उनका नाम है बचो, ठीक है, एक दिगज अभिनेता रहे हैं, अरुन बाली, आपसे पूछा जाएगा, हाल ही में, अरुन बाली का निधन हो गया, वो कि किस से बचो अभिनेता थे, वो अभिने के छेतर से जुड़े हुए थे, उनका नाम क्या है, तो अरुन बाली उसमें से एक आ जाएंगे, बच्चो, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको, अगला कुशन है हमारा, हाल ही में, समुद्री विवाद पर, इज्राइल और कि इस देश ने एक एहतिहासिक समझोता किया है, तो लेबनान और इज्राइल ने, किसने बच्चो, लेबनान और इज्राइल ने एक समझोता किया है, समुद्री विवाद पर, बच्चो, फिर मैं बता दूँ, RWA Current Affairs पर इसकी आपको PDF मिलेगी, ध्यान रखना है, दो पार्ट हुआ कुछ जादा विए PDF में, लेकिन मैंने आपको वही चीजें बताई हैं क्लास में, जो most important है, जिनका जादा महत्व है, तो इसलिए एक दो बार वीडियो देख लेना, जिन्नों ने पहले नहीं देखी, बाकी जब भी वीडियो देखो, एक बार ये देख लेना, इसमे आपके लिए बिलकुल new questions हैं जो, जिन में आपको भी confidence नहीं है, तो उनको आप टिक करते रहे ना, जैसे पाँचवे नंबर का सवाल मुझे देखना है, आठवे नंबर का देखना है, ग्यारवा देखना है, उननिसवा देखना है, तो उससे आपका उन सवालों को बार बा महीने तक का current affair किसी भी exam में SSC पूछ लेती है, कोई बहुत जो important चीज तो वो 4 साल पुरानी भी पूछती है, लेकिन 4 साल पुराना current affair पढ़ना आसान है नहीं, ठीक है, तो इसलिए ये आप कम से कम, 1 साल 15 महीने का तो देख लो, ठीक है, अभी के लिए तना ही बच्चो, क हम बाद में बात करेंगे, कल सुभ है, ये class इतनी रखते हैं, धन्यवाद